नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग आशा करता हूं कि आप सभी लोग वस्ट और स्रक्षित होंगे और अपनी परिक्षा की तैयारी में अच्छे से लग चुके होंगे और आपने काफी सारी कीज़ें कंप्लीट कर भी ली होंगी दोस्तों जब हमारी तैयारी की बात होती की तो उसकी स्थिती उसी प्रकार होती है जैसे भारतिय गेंदवाजी के 19-19 बार की होती है आप सब समझ चुके होंगे इस रेफ्रेंस से और इतने से आप में से जगदातर लोग उमीर यही कर रहे होंगे कि आप इतनी कुछ उसी प्रकार समाप्त करें जैसे विराठ कोली ने पाकिस्तान के अगें समाप्ती करी थी और रिजल्ड के बाद आपका वैसा ही एक्स्प्रेशन रहेगा जैसा हार्दिक करेंगे तो आपको अपने अंदर बहुत ही ज्यादा कॉंफिडेंस फील होगा और इसके साथ क्लास को शुरू करते हैं और हमारा एम यही है कि भुमनेश्वर कुमार जैसे फिनिशिंग को हटा कर विराट पूरी कैसे फिनिशिंग की और जाना है जो कि आप सभी जानते हैं अगर विराट पूरी अपने गेम में एंड तक टिका रहा तो इंडिया वहाँ मैच नहीं हारती है उसी तरीके से अकर आप इस क्लास के रहे पूरा आपने एंड तक नोट है और एक नजर में देखते हुए चलेंगे मैं आपको फिर से कह रहा हूं कि इसके अंदर हमारा पूरा का पूरा प्रस्पेक्टिव है और टूदा पॉइंट और टूदा एक्जामनेशन को औरियंट करके रखा गया है मैं यहां पर आपको डिटेल एक्समेनेशन उसी ची है और बहुत ही इजी टूग्राइस है दोस्तों मैं आपको बतार हो और पूरा कोर्स करेंगे इस कोर्स के अंदर आपको आच वाशन देखता हूं कि आप इसको पढ़ेंगे तो आपका ऐसानी किसमार को बहुत ज्यादा प्रेक्टिस चाहिए जैसे मैं करते हैं समय के साथ बदलता रहते हैं अमेंडमेंड मेंट्स आप देखा हो आपके सारी चेंज्जेश लाया जाते हैं सोजन से जोड़ा गया अब यह आर्टिकल पहले नहीं था इसको अमेंड करा गया बदला गया जैसे हमारा पेड होता है बढ़ता है फल देता है उसी तरीके से हमारा अब को इंडेक्स में मिल जाता कि ठीक है इसमें ये चीज़ है ये चीज़ है ये चीज़ है सारी जानकारी आपको इंडेक्स में मिल जाएगी इस किताब के अंदर क्या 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 है तो कॉंस्टिक्यूशन में क्या क्या है उसकी जो हमारी इंडेक्स है वो प्रेयंबल है तो अगर हमें बात करने सोवरिंटी, तो सोवरिंट का यहां मतलब क्या होता है दोस्तों, अपने डिसीजन स्वयम लेने की छमता ही सोवरिंटी कहलाती है, इसका कहने का अर्थ क्या, कि भारत जो है, वो किसी दूसरे देश के उपर निर्भर नहीं करता है, उसे अपना डिसीजन क्या है, क्योंकि रश्या हमारा फ्रेंड है, रश्या के जाता में क्या सा रिष्टा रखना है, इसके लिए हम अमेरिका पे डिपंडेंट बिल्कुल भी नहीं रहेंगे, नहीं किसी दूसरे देश पर डिपंडेंट रहेंगे, तो इंडिया की वो शमता जिसके कारण इंड क्या है हर व्यक्ति को अपनी जितनी उसकी लीड है इसके हिसाब से कुछ चीज़े मिलें और जितनी उसकी शमता है इस वह काम करें इस तरीगे की आइडियोजी देशन में फॉलो की जाती है हमारा चायना जो है उसमें भी कुछ कुछ सिमिलर है और आज तर आप देखेंगे इंडिया के अंदर भी इस चीज़ को हमने ले रखा है आप इसका एक्जामपल कैसे देख सकते हैं जो हमारे वीक पीपल्स हैं उनके लिए हमारे पास फ्री एलाज है एमस में दिया जाता है गवर्मेंट स्कूल्स दिये जाते हैं जिनमें उनके बच्चों के एजुकेशन में ले जा सके और रेलवेस के अंदर आपने देखा होगा एक जंगल डिगबा भी होता है जिसमें बहुत ही मिनिमम्म प्राइस के अंदर इनको ट्रेवल के रिए सुवधा मिलती है तो गवर्मेंट का काम क्या है वह अमीन लोगों के साथ साथ गरीव लोगों के लिए भी है इसका मतलब क्या है हमारे जर्श के अंदर हम धर्म के बेस्पे भेदभाव नहीं कर सकते इन सबी चीज़ों जो हम आगे आर्टिकल्स पढ़ेंगे ना डिटेल में पढ़ेंगी थोड़ा-फोड़ा करके देखेंगे तो आप समझ जाएंगे कि यह चीज़ा कहां कहां प लेती है तो यहां पर हमारे जो सिखों का घुरू पर होता है इसके अंदर हम लोग क्या करते है हर यक्ति यानि जो होता है वो अपना गया प्रच्षित फिज रहता है वह सम्मू क्या करता है एक लिडर को चुनता है जैसे आप देखते होंगा अपने श्यूतर करती है पंचायक में पहले पहले है अब इतने बड़े देश के अंदर एक एक रखती जा कि अपनी बात रखेगा तो चीज़ा बहुत स्लो हो जाएंगी और लॉजिकली पॉसिबल भी नहीं है इसलिए हमारी डेमोक्रेसी कैसी है रिप्रेजेंटेटेटिव डेमोक्रेसी है हम अपना एक रिप्रेजेंटेट है अत्मक किसका मतलब क्या है कि रिपब्लिक एक ऐसा सिस्टम है जिसके अंदर जैसे मान दीजिए अगर आज रॉब्दी मुर्मुजी जो है हमारी राष्ट्पती होती कोई उनका कंपल्शन नहीं आ कि वह भी राष्ट्पती बन जाएंगे पर अगर आप बिटेन के ही ब्रिटेन में इनके पावर बहुत जादा नहीं है पर हेर्ड आप कॉन से होते हैं हमारे में प्रेसीडेंट होते हैं ब्रिटेन में पहले इनकी क्वीन थी अपिंग हो गया थिक के बाद तो ऐसे केंदर हमारे रहाँ हों इंडिया के अंदर कोई भी भी बन सकता है अगर आ हमकर aspirations की बात करें हमारे aspirations क्या है दोस्तों justice है liberty है equality है और fraternity है आईए इसके बारे में भी एक बार्शन shift में देख लेते हैं अगर आप justice यानि न्याए की बात करें तो न्याए कौन कौन से basis पर होगा दोस्तों social होगा political होगा economic होगा सोशल न्या मतलब क्या अगर आप देखेंगे आर्टिकल 14 और आर्टिक का पंद्रह में अभी हम इसको डिसकस करेंगे क्लास में आगे आर्टिकल 14 क्या क्याता है right to equality और उसके अदर हमारे दो पॉइंट आते है सेम गलती के लिए साथ साथ आर्टिकल 15 क्या क्या कहता है नहीं किया जा सकता भेदमाद नहीं किया जा सकता इसके बार हम आगे देखेंगे उसके बार अगर हम बात करें वो election लड़ सकता है, अपने आपको represent कर सकता है, तो किसी भी व्यक्ति में भेदभाव नहीं की जाएगी, यह हमें political justice के थुरू मिलता है, और last हमारा क्या है दोस्तो, economical justice, economical justice मतलब क्या, हर व्यक्ति को अपने हिसाफ से व्यापार करने की काम करने की अनुमती दे रखी है, आप आपको अपने हिसाफ से जिस तरीके का काम करना है, आप कर सकते हैं, मैं आपको वापिस क्या बताया था, प्रेयंबल क्या है, सार है, तो प्रेयंबल में जितनी चीज़े है ना, वो सारी की सारी चीज़े सम्विधान में कही ने कहीं से ली गई है, कहा कहा से ली गई है, उ जैसे मैं आपको उम्मीद करता हूँ कि आपको जस्टिस का पॉइंट समझ आ गया होगा कि सम्मिधान के कौन-कौन से आर्टिकल है वह हमें यह दर्शात है कि हमारे सम्मिधान के अंदर जस्टिस हमारा प्रियम्बल में है उस वर्ड को फुल्फिल करता हुए दोस्तों आग अब जैसे आप ध्यान देंगे आज से कुस्ट में पहले ऐसा हुआ था एक अटेक वह था टेर्रिस अटेक अब उसको क्या करा गया था आर्मी वाले जो थे वहां पर अपना पूरी तरीके से वहां पर फुल्फिल कर रहे थे अपनी जौप को टेर्रिस को मार रहे थे अब सब्सक्राइब के लिए तो इस चीज के ओपर एक दिन का पूरा प्रति बंद लगाया गया था अब अपनी बात रख सकते हैं जैसे आज मान लो मैं आपके समने पॉलिटिक की क्लास रख रहा हूं यह मेरी लिबर्टी है मैं अपने व्यूस एक्से चीजों को समझा सकता मैंने गड़ा एलेक्ट्रोनिस में जेठाराल का एक्जामपल यह मेरी लिबर्टी है पर यहीं पर बैठके आगर मैं जेठाराल को गाली देना शुरू कर दू तो इस चेस के अंदर मेरे ऊपर केस लगाया जा सकता है तो लिबर्टी भले हमारे पास है पर लिमिटेड रू मतलताल करें रहेगी हर व्यक्ति को एक बरबर माना जाएगा आगर मानलो सद्रीक इनको ज़ेल मिल रखा था ज्यूर्णाली गलती करें अगर वही गलती दूसरा जर्थी करेंगा इन इनको भी वही समय मिलेगी जिस के स्केर लेकिन दूसरे sellers को को मानकों को भी खड़ा ह हैं सब के सब एक दूसरे के हम भायवाई यानि बंदूता के साथ रहेंगे साथ मिलके रहेंगे तो यह भी हमारा सम्विधान हमें प्रियंबल के अंदर से बताता है अब बात करते हैं एक्जाम और दोस्तों क्या आएगा सोचलिस्ट और सेक्विलर यह जो दोनों टर्म यह ह आपके सामने नोट्बूक में लिख दीजिए यह पॉइंट आपको हो सकता आपके एक्जाम में डेरेट देखने को मिल जा किसी शिफ्ट में किसी एक्जाम के अंदर सोचलिस्ट और सेक्विलर वर्ड को जोड़ा गया और हमारा उनिटी ऑट नेशन था उसको रिप्लेस क सबसे मतलब क्या सब चीज़ की बहुत सारी डिटेल में ले रखा है अब बात के लिए 235 अर्टिकल थे याद रखिएगा शडियूल समारे आठ थे और भाघ हमारे 22 ते बौर आज पी सुमय में 470 आर्टिकल्स हैं गूगल में किसी-किसी जगर사 448 आर्टिकल्स भी दे करो सबस्सक में पर्फ और सोचोंगे लिए Kяти रखा है रखा का है किसर से बात तो बारा है और आट ट्रफ, तो आप 25 पार्ट्स हैं मैं जानता हूं आप सोचे रहांगा आर्टिकल्स क्या है श्रडियूल्स क्या है पार्ट क्या है एक एक चीज आपको क्लियर होगी आप शुनता मत करिया यह देखते हैं यह देखिए दोस्तों अगर मैं किसी बीक चूल को इसकी बात करूओ आपको इस बूख मैं सबसे पहले क्या वोते हैं पॉटिकटर सोते हैं और उ tiroll के साथ-साथ हमारी जो भी सामने इसमें लिख रखिए है इसकी हम तेक्स होता है तो वो जो हमारी detail है, वो हमारे schedules है, schedule में क्या होता है, हर की detail रखी होती है, जैसे मालम मैंने बूल दिया कि India is the union of state, इंडिया जाचे भारत is the union of state, अब इंडिया में कौन-कौन से state है, कौन-कौन से union territories है, वो article 1 में नहीं है, वो हमने बता जाए कि इंडिया कंदर state है, उसका union है इंडिया, मगर उसकी details हमें schedule में मिल जाए, schedule एक में मिल जाएगा, यह सारी चीज़े जो है दोस्तों, schedule में मिल रखी है, आप यहां देख सकते schedule क्या है, लिस्ट होता है, अब जैसे schedule 1 में आपने देखा state or UT का है, schedule 2 में आपका salary दे रख्था है, कि क्या salary होगी, जो government officials हो याद रखिएगा, salaries को याद रखिएगा, अब हम आते हैं, अपने constitution पहले part पे यान पहला chapter, इस पूरे class के अंदर हम, जितने भी हमारे important chapter से, उन सारे chapters को पढ़ें जे constitution के, जिसमें हमारा पहला chapter जो है, इस ते exam में कई बाए questions देखने को मिलते हैं, और यह आपके लिए सम यूनियन का और स्टेट का, यह तारों की सम अमतलब पता होना चाहिए, सबसे पहले देखें, इंडिया क्या है, इंडिया जो है, वो urban population को दिखाता है, यहाँ पर टर्म इंडिया जो हमने word यूज कर राखा है, वो हमारे urban population है, दिल्ली हो गया, बैंगलोर हो गया, यह urban population को यूज क मेंगो शेक में अगया करेंगे, दूढ ले लेंगे, आम ले लेंगे, इनको मिला देंगे चीनी, अपना सब कुछ मिला जोला के बनाइगे, इसूर्ट कीस के वाले कि क्या पहले वाले केस्ट के अंदर तो मेरा मेंगो शेक्ट है उससे वापस आम निकाल सकते हैं क्या वापस दूध निकाल सकते हैं आप कैसे बात कर रहे हैं अब तो मिला जी अब तो नहीं निकल सकता तो ऐसी चीज जिसमें एंट्री तो हो गई चीज की पर वह वापस नही सकते हैं उसको फेडरेशन कहते हैं अब आगे समझते हैं जुनियर का मतलब क्या है कि आप एक बार एंटर कर गए उसके बाद नहीं निकल सकते इंडिजा के अंदर आप जानते हैं जैसे जुनागर था अब हैदराबाद था कश्मीर था जो समक नहीं आना चाह रहा था अब को एक बार आ गया तो अपनी मर्जी से आया जैसे भी है उसके पास निकलने का उप्सन नहीं है मगर फेडरेशन में क्या है कि अकर मानलोग कोई एक बार आ गया ऐसे अमेरिका के स्टेट से हैं पचास स्टेट से एक साथ आपना राज्य बनाया अब वह एक बार आने के बा मुश्कीली मिलेगा उसके बादे क्वाल तरमाचा दूसरों क्फेडरेशन क्या है यह ऐसे राज्यों का सम्मूर रहता है जो वैसे अपना अलग अलग रहता है उनको कोई मतलम नहीं दूसरे से जब खत्रा आता है एक के ओपर तब वहां तो सबके सब एक साथ एक साथ एक इसमें रखेगा यूनियन के अंदर सेंटर की जो पावर वो स्टेट से ज्यादा होती है फेडरेशन के अंदर सेंटर और स्टेट बराबर होते हैं और इसकी तो किस तरीके से आया देखे अब आपको बताता हूं इंडिया उनको क्या माना रिया है हमारे समय धाने में लिखा है कि इंडिया जो है वो यूनियन ऑस्टेट है पर काईदे से इंडिया कोई चरीके से यूनियन की तरह काम नहीं करता है इंडिया ने कुछ-कुछ चीज़े फेडरेशन की भी ले ली अब ध्यान जीस का बहुत अच्छा सा एक्जामपल है यह अगर मानलों मैं आपको कहीं बोलता हूं कि आपको कोई काम करना है जैसा मानलों मैं आपको बोलूँगा कि आप गारी से भूमने जा रहे हैं अब गारी कंदर किसी बंदे को मानलों बिलकुल फॉर्टुनर चाहिए अब यहां पर बड़ी आदम क्या कर सकता है वह थार के अंदर ऐसी मोडिफिकेशन कर वाले जब उसे चाहिए और बरसात हो रही है और जब उसे चाहिए वह ओपन जीप छोड़के अपना वादियों में भूमता रहे तो इंडिया ने क्या कहा जब मेरा मन करेगा तब ना इस सीज को फैड्रेशन के हिसाफ से चलाओंगा जब मेरा मन करेगा तब मैं उसको यूरे के हिसलिए इसलिए इंडिया को क्वासी फैडरल कहा गया तो यानि थोड़ा सब फेडरल है अब पहले जान लेते हैं इंडिया के अब स्पेडरल फीचर क्या है और यूनि और इंडिया के अंदर एक चीज़ और क्या है कि 50% स्टेट के अनुमती जरूरी होती है किसे एसे संसोजन को करने के अंदर जिसमें स्टेट का रोल हुँ जैसे आप समझें कि जैसे जी एस्टी पास हुआ था तो सेंटर नहीं हां अमेंडमेंट करा 279 में डालने के लिए इंट्रेक्टी फेटरल स्ट्ट्चर को भी साथ सथ लेके चलता है और आलशिएًटर की ज्टा वीणीन ही जल्फेट कि ऐसे हैं जलते हैं कि कौन्सा थो पहुंचेंगे तो आप कोई सारे के सारे डॉट्स लिंक होने शुरू हो जाएंगे जैसा आप कोई मुवी देखते हैं ना मुवी में क्या होता है पहरा सीन कुछ आया नुसरा सीन कुछ आया और उन सीन स्कॉप शुरू में बस देख रहे हो तिना अब सब्सक्राइब कर रह सब्सक्राइब कर सकता है अगर बंगार सकती है अगर बिहार को चाहे तो मिचला के अंदर अलग सकती है तो इंडिया के अंदर स्टेट्स का अपना कोई वजूद नहीं है तो यह भी हम कह सकते हैं कि एक उनिटरी फीचर का पार्ट है उसके आपको बता है तो समझें किस की तरीक से डिस्ट्रिबूशन की गई है वह जाता तरह जो पावार है वो सेंटर की तरफ दिस्ट्र दिए उपर वाला को कंडिशन है जी हमारा फेडरल पॉलिटिक को दिखाता है और नीचे वाला उनिटरी पॉलिटिक अब पेरेंट है इनके दो बच्चे हैं एक शंबू है शंकर है शंबू बड़ा बच्चा इसका नाम संटा रख देते हैं और शंकर ठोटा बच्चा है के रूप मा रखा जाएगा नहीं तो कल जाके शंबू अगर शंकर की जमीन हरप ले शंकर शंबू की जमीन हरप ले इस केश में काफी साथी प्रॉब्लम क्रियेट हो जाएंगी इस ते लिए हमारा जो भी विल होगा उसका रिटन होना बहुत ही ज्यादा आवश्यक है अब पावर जो है उसका जो डिवीजन है वो भी इस तरीके से क्या जाकर दोनों में बराबर बराबर है ऐसा नहीं कि एक के पास पावर दूसरे से ज्यादा है पर अगर मैं बात को यहां पर यूनिट्री पॉलिटी के आप ऐसे पर समझ सकते हैं कि पेरेंट के एक बच्चे तो को देना है तो पता य trio सारह इसके पास जाएगा अगर रिटन पूरी कह ज यचे कर देंकी प्रॉलम नहीं आए इसकेश में क्या होगा दोस्तों सारह सारख दोएक ही व्यक्ति के पाप होगा पावर का बतवारा नहीं किया जाएगा और सारी कि सार्फिक दस्ताव कि ए Els जाना होगा तब जाके इस साम को कर सकता है अब सवाल उठता है कि इतनी सारी चीजों के जानने के बाद यहां हमारी अब ध्यान दीजिए जब भी हम कभी फेडरेशन के अंदर रहते हैं तो फेडरेशन का है वो एक बार आ गए तो जा नहीं सकते हैं अब इंडिया का अब जिस देश को जोड़ने करे इतनी मेहनत करी गई है और जिसमें हर जो मतलब छोटे-चोटे-चोटे प्रांत आपस तूटना चाहते हैं खुद को नया देश बनाना चाहते हैं अगर वहां पर लिविन रेलेशनशिप करवा तो इसके बीच में इनकी दो दिन के बाद नह नगते के निकल जाते लडाई करके निकल जातें अलग हो जाते में हैं और रहेंगे एक ही साथ देशखा बटवारा नहीं होगा इसलिए यहां पर य्यूडरा Hendersonने को फोलो किया फेटर से चलेगा मगर तोड़ नहीं सकते एक दूसरे को छोड़ नहीं सकते मैं उम्मीद करता हूं आपको समझ आ गया होगा कि इंडिया को यूनियन स्टेट के ले क्यों लेके गए हम और फेडरेशन की तरफ क्यों नहीं गए यूंकि उस वक्त जो राज थे वह उत्रे से तूटना चाहते थे उनको वैसा ही मींस तूटने की तनी इक्षा थी उनको पावर दे जाता कि आप अपने मरजी से रहिए और अपने मरजी से चले जा क्या है को भी दूसरे बहर का जो स्टेट है अगर वह हम से जॉइन करना चाहते है तो आर्टिकल दो क्या उसको यह प्रावधान दिया गया है को यहां हम से आके जुड़ सकते हैं पार्लियामेंड में लॉइड लॉइड अद्मिट नुट इन्टू दे यूनिया और इंड होता है कि यसे आप देख सकते हैं कि अगर मैं आपको मैप की रूप में यहां पर लिखाऊं कि इंडिया जब आजाद हुआ था तो इस वाले पोर्शन है यह इंडिया का पार्ट नहीं था शेक्टिम अपना इंडिपेंडेंडेंट था वहाँ पर अपना राजा वाला काम करते थे लिखाऊं करते थे इंडिया को बहुत पतली सी यहां पर रेखा जोड़ती है बहुत बहुत की लाइन है अब 10-12 कि लाइन को चायना आराम से तोड़ सकता है और चायना यहां तक पहुच जाए और इंडिया का हमेशा एक खत्रा बनाए रखे इंडिया इस फूज में जोडने की पोशिश करी जिसे चायना यहां पर डिरेक्ट अपना यहां पर आतंग ना पहुंचा पहें तो आप यहां पर देख सकते हैं एक्जाम के लिए आपका इंप्वाटेंट पॉइंट रहे गए सब्सक्राइब कर दीजेगा और सिक्क्राइब भारत का बाइसमा राज बना दिया गया अब जिहां सब्सक्राइब करें आंगा उसमा है अंहिंसे मारे आख समय को उलर के प्रदेना दो क्यान हों यह काम तीन के थाथ होगा उत्यर अउत्वा अत्र प्रदेश उत्तरा ंग या आज थैथ कर सकते हैं कहने का मतलब क्या इंडिया जो है दोस्तों वह इंडेस्ट्रिक्रिक्टेबल यूनियर हैं नहीं कर सकते हैं कैसे आपस में तोड़े घठा नहीं कि सकते हैं बढ़ा लेंगा लग बात हैं सब्सक्राइब से जमीन को नहीं तोड़ सकते हैं इसके ऊपर पहले एक कमरे का घर बनाया है उसी कमरे में पारिदिशन कर सकते हैं स्टेट्स का नाम सकते हैं यहां पर इंडिया जो अपनी वह है उनिया इसको यहां पर तोड़ नहीं सकते आगे देख लेते हैं दूस्तों ध्यान दीजेगा जनरेली आप बिल्स पार्लियमेंट में लेके जाते हैं यह सारी कीज़ आपको पीडिया के अंदर मिल जाएगी मैं आपको तेली ग्रॉप में भिजवा दूंगा इस कीज़ का मतलब जैसे भी आएगा आपके पास तो आप आगे हम देखनें दोस्तों आर्टिकल चार के बारे में आर्टिकल चार क्या क्या कहता है कि आर्टिकल दो और आर्टिकल तीन के ऊपर अगर कोई चेंज करना है तो उसके इस के अगरने के लिए हमें स्पेशली को आर्टिकल 368 के तहत्त अमेंडमेंड करने के आवशक्ता नहीं है आर्टिकल दो और तीन सब्सक्राइब चीज़े होंगी उसको हम डिरेक्ट एक बिल के त्रू लाके एक्ट बना सकते हैं साथ साथ ज हमारा जो है क्लास का एक बहुत ही इंपोर्टेंट पॉइंट शुरू होने वाला है इसको करने से पहले मैं पानी बी लेता हूं और इस क्लास को आगे हम गंटीन्यू करते हैं क्लास करते हैं जो शुरू करते हैं आप इस अपने पॉइंट को अब हमारा जो अगला टॉपिक है वह आपके हर एक्जाम के लिए सबसे इंप्वर्टेंट टॉपिक है अगर मैं करना हमसा इंपॉइंट तो मतलब मान दीके इस अपको हर एक्जाम में एक नए कोशन देखने को मिल जाएग हे यह आपका कीसमें आजा दोस्तों पार्ट तीन में आता है हम ने पार्ट 1 कर लिया पार्ट केंगे पार्ट टूप्नलiniziट हे उदिशिब है जो आपके आमझेंगे को यूदि को जानती हैं अब पहले चीज़ alter सब्सक्राइब करें लगेगी तो आपका और जानने का मन होगा और जागरुकता बढ़ेगी जागरुकता बढ़ाता है के साथ देखें यह जो है यह बिल ऑफ राइट से इंस्पाइड है जहां दीजाए हमारे संविधान में काफी सारी कीज़ें जो है हमने बाहर से इस्पिरेशन में ले रखी है इसको आपको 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 क्लास में बजा दूगा कौन-कौन स्कीज कहा कहा से ली गई है उससे भी कोशन आता है पर साथ साथ देख से चलते हैं बिल ऑफ राइट से इंस्पाइड है अब सवाल यह उड़ता है कि इन चैना चैना है करें यह जो हमें राइट मिले हैं यह दिसके fundamental law से मिले हैं fundamental law मतलब क्या हमारा सम्विधान तो यह आपको fundamental law से मिला है उसके बात यह क्या इनी चीजों के हिसाब से लाइफ जी जा सकती है रोटी कपड़ा मकान के हिसाब से अगर व्यक्ति का जीना होता दोस्तों जब हमारे उपर देखें कि हमारे उदेश में इतना सार इन्वेजन्स हुए थे खाना तब भी था लोगों के पास रहने की चीज़ तब भी थी जब ब्रिटिशर्स है तब भी लोगों को खाना मिल रहता थी रहने की जगह थी पर क्या वो जिन्द की जीने लायक थी नहीं थी लोगों को जीने के लिए क्या चाहिए दोस्तों उनका फिसिकल ग्रोथ चाहिए हर चीज में उनकी जब डेवलाप्मेंट होगी अगर मांद साथ के फंडमेंटल राइट्स हैं अभी आग देखेंगे किस तरीके से ध्यान दीजागे में आपको बात को फिजिकल ग्रोथ के लिए फिजिकल ग्रोथ मतलब क्या राइट टू लाइफ जो आपको मिल रख़ा है जीवन जीने का अधिकार आपको राइट लाइफ में अब मालों किसी व्यक्ति कि प्राइविसी को इफ्रीच कर जाएं आपको फिजिकल ग्रोथ के लिए पो राइफ मिलना ज़रूदी है राइट प्राइविसी का राइट है जीवन जीने का अधिकार है अपने पसंद से शादी कर सकते हैं यह सभी कि नभी जीर्या को समिधान तहरे मां आगा है्स के तहरे हैं अगर लिए अगर आगा सब्सक्राइब जब भी चिशनग घ्यान रखेगा समय चिजिव को जब भी पढ़ेंगे आपको जब भी किसी आर्टिकल के आगे यहां पर हमेशा यह दर्च आएगा कि यह कि शुरू से नहीं थी इसको हमने अमेंडमेंट करके बाद में लाया है अब ध्यान दीजेगा कोई भी ऐसा देश में बनाया जाता है तो फंडमेंटल राइट को तोरका है तो उस लोग को उसी बाद नल एंड वुचित कर दिया जाएगा उस लोग उसी बाद पूरी तरीके से समाख कर दिया जाएगा कोई लोग ऐसा है जो हमारे बेसिक स्ट्रक् रहाँ सबसे बड़े जीवन जीनने के जो राइट से उनका कोई हनन करेगा उसको बचाएगा सबसे बड़ा कोट हमारा क्या है सुप्रीम कोट है आप क्या समझे पहला पॉइंट कर देगी इसके सब्सक्राइब करने की मान रख सकते हैं कि ध्यान दीजाए आपकी इग्जाम के लिए कौर इंपॉटेंट पॉइंट है कि पहली डिमांड जो है इंडिया बिल 1895 में स्वाराज बिल जिसको हम कहते हैं उसमें बाल गंगाधर तिलग जी दोरा रखी गई थी और उसके वाल मो सब्सक्राइब करते रहे हैं करते रहे हैं रिवाइस करते रहे हैं अब करेंगी सबसे पहला आर्टिकल 12 क्या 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 है कि हमारे ध्यां दीजेए स्टेट की सबस्क्राइगे नहीं और सब्सक्राइट की चीज्जेट किया है। लेजिस्टेटिम एग्जेक्यूटिव और इंगे लोकल अधॉरिटीज है उनको भी दोस्तों लोग यहां पे अपने सम्विधान में स्टेट मानेंगे तो आप आप आर्टेकल बारा जो है हमारा स्टेट बताता है इस स्टेट की डेफिशन में आगे जिसमी जगा सम्विध के लिए आएंगी आर्टेकल तेरह क्या कहता है कि स्टेट कोई भी ऐसा लोग नहीं बना सकता है जो फंडमेंटल राइट्स का हरन करता है अगर वह ऐसा लोग बनाएगा तो ऐसे लोग को पूर्णी तरीके समाप कर दिया जाएगा उसको अग्जांपल देख सकते हैं वह अगर वह अगर कोई रेक्ति अपना पार्टनर ही चूज नहीं कर सकता है वह जो हमारा सक्ष्ण 377 वाला पॉइंट है वह हमारा किस्ते अगेंस जा रहे है जो चीज़ फंडमेंटल राइट के अगेंस गई उस चीज़ को पूरी तरीके से हावेस्ट हमाप कर दिया गया उ सब्सक्राइब कर सकता है अगर आपके परिवार के अंदर आप किसी नौर्मल परिवार का एकजांपल लीजिए वह ऐसा परिवार है जो एक ही वक्ता मान लोग खाना अफॉर्ड कर सकता है अब इसके अंदर दो बच्चे बिमार पढ़ जाते हैं तो यहां पर राइट टो एक्वालिटी में एक्वालिटी विफोर लॉक्या कहेगा कि आप दोनों व्यक्तियों को चाहे कोई बिमार हो कोई बंदा कमजोर हो कोई बंदा स्ट्रॉंग हो दोनों वाप एक एक से भी मगर होता चया है जो बंदा वीफ होता है उसको दो सेट देी बराबर मानना और आँब देखते हो Você कोई बड़ा बंदा उसको क्राइंग होती है 18 से छोटे करने वाले की सजा अलग होती है उनको वहाँ पे समझाने के लिए बाद सुधार ग्रह होता है वहाँ भेज दिया जाता है क्यों कि दोनों व्यक्ति की mental development में बराबरी नहीं है क्योंकि mental दोनों सजा बराबर रूप से नहीं दी जाती वह हमारा इक्वल प्रटेक्शन अव लोग को फॉलो करता है आप एक्जाम के लिए आर्टिकल चौज़ा से एक्वैलिटी बिफॉल लोग को जाज रखेंगे दिमाग में बिठा लेंगे एक्जाम में कभी भी आ सकता लेक्चंट धेख लीजेए अट्सप्टेशन की पुछ लेता है प्रेसिडेंट गवर्नर नोट उसरेबल ऑफिशाल फंक्शन लेता है अपने साथ से काम करता है साथ साथ कोई भी क्रिमनल प्रोसीडिंगा कर होती है इसके आगे प्रेसिटिएंट गवर्नर के आगे तो उ विकेर ये विल्कुल नॉर्मल उस तरीके से राइट नहीं है जैसा सब के लिए होती है प्रसिडेंट रहते हैं आप सो जाके हथकारी नहीं लगा सकते हैं वह आप देख सकते हैं राश्च्पति या राजयेपाल के कारेकाल के दौरान किसी भी अदालत में उनके खिलाब सब्सक्राइब को हटाता जाएगा उसके अपने की इंकारिवाई को कर सकते हैं है कि यह ज tän Tol देख देख लेते हैं दो स्तों आटिक बतरों क्या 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 है कि दूहारे स्टेट है वाबिश्ची डिस्क्रिमिनार नहीं कर सकता ओनली कि बीसिबर को इन सभी चीज़ों की प क्या कर सकते हैं कैसे एक सब्सक्राइब क्र नौर्मल व्यक्ति चाहे इन दिस्क्रिमिलेशन सकता है और नहीं कर सकता और नौर्मल व्यक्ति भी पब्लिक प्रेस्ट में नहीं कर सकता है rough hospital लिगा ő और होस्पिटल ङृगर नहीं आके आप यहाध कर आके अपना इलाज नहीं करवा सकते है तो니까 flats得 जोगी तक दोट के तरन के तरह कि पॉज़ाएगा आरटिकल इछाई शोलो देख लेटें दोस्तों किया है यह आपका आरटिकल सोलो है वह जिसके आप तजयारी करते हैं और के कैसे सरकारी नौकरी करने के लिए पॉब्लिक employment होता है इसके लिए सरकार भेदवाव नहीं कर सकती है मैं जानता हूं यह लाइन सुनते हैं आप काफी सारे स्वाय उड़ जाते हैं रिजर्वेशन का कंसे अप्र जाता है सब्सक्राइब करने का पॉइंट के लिए क्या है अब लोगा क्या होता है उसके तकर में किसने दिन पालेशान होते हैं फिमेल्स की पेमेंट नहीं करनी होती है ध्यान दीजिए आज आप लोग जो शहर के अंदर यूजब बंदे रहे हैं उनके लिए 100 रुप बड़ा अमाउंट नहीं है नगर गाउं में आज के समयंबी कई ऐसे लोग हैं नहीं के लिए 100 रुप बड़ा अमाउंट है और फीमेल्स जिनको इंडिया मुशिजदाब से पहले राइट नहीं मिल रखके हैं उनको आज के देट में 100 रुप भी मिलन किसलिए बस फॉर्म भरने के लिए एक बार नहीं चार बार भरेंगे पांट रहेंगे बहुत मुश्किल पर जाता है उनको वैसे बढ़ाई कला उपर्चुनिटी नहीं मिल जाती है उसमें करना पैसलों का बाधा और लगा दें उनके उपर घट जाएगी इसलिए यहां प आप चार के अंदर देख सकते हैं यहां पर दिस्क्रिमिनेशन वाला जो आप लूस्वली कहते हैं पर एक्ट्रिमिनेशन बिल्कूल भी नहीं है वो एक अपलिफ्टमेंट है यहां चीज़ को पढ़न लेते हैं कि बारी दाएस आर्टिकल इंपावर दे स्टेक्ट तो में स्टेक्ट प्रोविजन इंदी फेवर ऑफ बैकवर क्लास अप्रिजन इन रिजर्विंग भी पॉस्ट और दी निचर अफ दी पॉलिक इंप्लिक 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 सर्वेसे और अल्सो शुशली एं एग्डुकेशनली बैकवर इस चीज़ को मैंने डिटेल के अंदर मैंने एक और क्लास आपके सामने ले रखिया यूट्यूब पे आप डालेंगे सुन्टरमेंटल राइट क्वालिटी आर्वी करके शुबह मिश्रा करके आपको मिल जाए कि मैं आपको बता रखा है यहां पर यह समझ लीजिए कि जो व्यक्ति एक्ट्वाली में बहुत पी है अब अगर आप एक्वैलिटी क्या गहेगा आगकी लॉजिक से कि एक्वैलिटी यह है कि जोनों को जो भी परसन है रेस में विसल एक साथ बजनी जाहिए अब अगर मैं एक साथ विसल बजा दूंगा इस के अंदर तो बीवाला ओल्रेडी आगे है तो आगे पहुंच ही जाएगा व्यक्ति हेक्वैलेक्याहां की मानलों की अंडर 12 टीम है अर्य edited कि यादा अच्छीए अंडर त्थेवालिंके शी Color चींचेंए अच्छी है अब इसते अंदर आप लोग क्या करेंगे देखेंगे कि दोनों के दोनों को बास्केट वाल को भैकना है अब इस व्यक्ति के लिए गयप है यहां लोग नो आधो करना चाहिए लिए करना है तो क्या करूंगा करना है इस को अपलिब करना हो कि तो एक को बरावर नहीं है इसको एक्ट्वल में करानी है तो एक को बीक के बरावर लाना पड़ेगा उसके बाद ही मैं देने की कोशिश की जाती है कुछ रोज ऊता है आगा जानता हूं जिनको रोज है उनको भी प्रॉब्लम नहीं होगी अगर वो यह देखेंगा गर्पे चीजों को एक्सुली डेस्ट काम करेंगे तो बहुत समय में फुटरण विस चीज को तरीकिया से काम implement कर सकते हैं और society में equality की और बढ़ा सकते हैं चीज़ों को बाखियों आर्टिकल 17 पर आते हैं दोस्तों आर्टिकल 17 क्या क्या क्याता है यह untouchability को हर फोर्म में abolish करता है इसके अंदर कोई भी इस और बट नहीं है को मान लेंगे करेंगे लोग सब साथ काम करते हैं एक ही औसम साथ खाते हैं साथ बैठते हैं सेम स्कूल हों जाते हैं सब के नहीं बनाया जाते हैं यह गाउं को देखके बनाया जाते हैं आप चाहें तो आर्टेकल फिप्टी मुवी देखेंगे आप समझेंगे चीज़ों को पता है कि हमारी मुवी या साहित है वह हमारा समाज का दरपन है अपको बता दिया इसमें कोई एक सब्सक्राइब नहीं है अपने नाम के आगे इस तरीके सा यूज नहीं कर सकता है बस दो तीस के अंदर हमने टाइटल के परमिशन दे रहे किसके अंदर एक डिफेंस के अंदर इसमें को बोले के अपने विक्रम बत्रा वह अपने नाम के आगे लगा सकते हैं लगा सकता है पर बांकी व्यक्ति नॉर्मली नहीं लगा सकते दूरा जीटिया अगर कोई अपने साथ लेता है तो ऐसा आपने अधुकेशन जीए से मालों डॉक्टर के अदरा बाब करूं ऐसी तो अपने आगे नाम के आगे लगा से मालों डॉक्टर मनमोहन सिंग है उनको पिएशडी करी डॉक्टरेट करी तो व्यक्ति अपने अगे इस्टिस की डिगरी लगा सकता है तो मिलिट्री और एक्जाम बार आता है कि भारत मालों पद्मा बॉर्ड्स है इसको पर कई अगरा बात करूं क्लूजन की फटाफट देखते हैं क्लूजन के हमारा आर्टिकल 14 क्या है एक्वालिटी बिफोर लॉव आर्टिकल 15 क्या हमारा प्रहिबिशन है किस पर इस्क्रिमिनेशन वें ग्राउंड के ऊपर अगर आपको पसंद आ रही हो और अगर आपने अभी तक हमारे आर्वी चैनल को सब्सक्राइब करें यहां पर आपको हर्कीज की अपडेट एससी एक्जाम्स यापने जितने भी गवर्मेंट एक्जाम्स है इनके लिए आपको मिलती रहेंगी और काफी सारी चीजों की ज आपको प्लेटी पाड़ा रहा हूं यह हमारी आपको प्लेटी का मतलब क्या है कि चीजों को समझने की कोशिच करते हैं चाथी आप इस ने बढ़ घर सकते हैं ऑर आपको आगर जो आपको कंपने हैं किस ही चीजों को समझ सकें किस तरीके से बन रहा है और के लिए को कर सकते हैं अपको सब कुछ मिल जाएगा है जितना भी ग्यांत इस리 पॉलिटी जोग्रफी है आपको फिजिक क्यमेस्ट्री बाहिव राधिका मैंने कंप्लीट कराई है आपका पॉलिटी में कंप्लीट करा चुका हूं जोग्रफी पर काम चल रहा है और में पर हिस्तिरी भी हम कंप्लीट कर लेंगे और आपके एक्वानिक जो स्टेशन सर्कर वारे हैं तो आपको पूर और एक सबसे मीज रिवॉल्यूशन का टाग जैसा हमारे चैनल रिवॉल्यूशन बाई एजुकेशन तो रिवॉल्यूशन के रूप में मात्ने वन ट्रिपल नाइन के अंदर हम लोगों ने पूरा का पूरा गवर्मेंट एक्जाम सोगेंटी जितना भी कोर्स है चारों की चारों चीज़ें पूरी तरीके से समापता को आपको इस एक सारी क्लासिक मिल जाएंगी हर क्लास के साथ डेडिकेट टेलिग्राम ग्रुप होता है जिसके आपने डॉट्स पूछ सकते हैं और टीजर आपको पर्मानेटली जैसे भी होता है मिस अपने हिसाफ से आं अब इसके जितने भी इंप्रटन फीडियर साथ को यहां समय समय मिलती है जो आपको अपने एक्जाम में बहुत जारा है परने को मिस मिलेगी अब टोस्तों अपनी तयारी को आगया बढ़ाते हैं राइट फिर्टम पे आते हैं जो है यह आर्टिकल 19 से लेके आर्टिकल 22 तक में आर्टिकल 19 के अंदर क्या है दुश्रों 6 हमारे डेमोक्रेटिक रैट से क्या क्या राइट से देखे हैं इसमें चैसे लिए पूस्त को याद रखिए है फ्रीडम आस्पीच आ सब्सक्राइब के सब्सक्राइब यह में मिल जाती है अब ध्यान दिए अगर मां बूलेंको अपना अप्सक्राइस करना है एक प्रसकर करने करें दिए इसके लिए आपको क्या या था को मीटिंग्स करेंने आपको अस्टेंबल करें रखा इंदर मिल रखा है आपको पॉलिटिकल गृप्स हैं इसारी कीज़ आप आइसी बीज़ पीजिए होगी यह पार्टी साब बना सकते हैं कि अपको आपको आपको कोई रोके गाने तो यह साथ है यहां आपको आपको समवेदंशी हिलाते हैं अरुणाचल है वहां पे चाहिना के साथ हमारा पर लिये देना पड़ता है जैसे मालों मेरा क्या है कि मेरा कुछ लग देशने का बहुत चूकिए तो आप लड़के यूज वली देखना पसंद करते होंगे लड़कों आप ड्रीम टाइप कर रहा था कि लड़ा बाइक से ट्रिप मारेंगे तो उसके अंदर वो क्या देखते होंगे कि जब लोग जाते हैं तो इनलाइन परिमिट्स लेने होते हैं क्यों लेने पड़ते हैं अब वहां पर कौन रखती आया इसकी जानकाजी रखना देश की सुरक्षा के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है तो ऐसे जो छेत्र हो गए उस जगा परिमिट्स लिया जाता है बांकि छेत्रों के अंदर आप आराम से ट्रावल कर सकते हैं क्योंकि उसका रीज रखा था मागर इसको चौवाल सम्विधांशन शोर्जन 1978 के तरह रहता गया गया और इसको आर्टिकल 300A में डाल दिया गया यह यह बी इक्जाम में कई बार पूछता है कि राइट टू प्रापरिटी पहले किस किस मता ध्यान जिए इसको दो जगाए एक आर्टिकल नाइ नहीं कर सकते हैं पर प्रापर्टी यह अगर जो जाए कि तो उसके हिसाब से क्या होगा अब मांदो सरकार को कोई काम करना है प्रापर्टी आप देने को लिए तयार नहीं है वो लेंगे मारा फंडमेंटल राइट है तो सरकार का काम देश की प्रोग्रेस को वह बहुत दिमाग से मत भूलिए गया आटिकल नाइंटीन वन जी अपना गड़ा एलेक्रोनिक्स वाला याद आ गया हो आपको अपने हिसाब से प्रोफेशन आपको जो चुनना जो काम करना चाते हैं आप कर सकते हैं यहाद क्या से करेंगा आपको स्पीच देना है आपको स्पीच अपने कर सकते हैं अपने कर सकते हैं आपनी अनुसार आपको आर्टिकल नाइंटीन का समझ आया होगा आर्टिकल ट्वेंटी देख लेता है दोस्तों क्या है फंडामेंटल राइट्स जो है विज रिस्पेट्ट्रेशन पॉर का मतलब यह है कि अपने खिलाफ गवाही देने के लिए बात नहीं किया जा सकता है आप कार्फी मुवीज देखते होंगे कि पुलिस टेशन में आपको पुलिस मार कि आप गवाही ले लेती है कि ठीक है मैंने गुना अगर आप साइन कर दी उस गवाह को या उस जो आपका साइन decidingने उसको गवाही देनी है कि नार्फॉ्ष को बंड अपर गवाही मैं इसके टेश है आप गरने दे आपके लगlor कर मैंस ये गल्ती करी उसको यूद करके केक शॉल के äस सबसे इंपोर्टन लिबर्टी इसके अंदर ध्यान दीजिएगा इस आर्टिकल को काफी बार नीज ऐसा समझे इसके तू काफी बार गई है सुप्रीम कोड मैं राइट टू लाइट के अंदर क्या क्या चीज़े आएंगे तो सुप्रीम कोड बताएं राइट टू अगरा वार गई राइट टू प्राइवरी एडुकेशन ओगा राइट टू राइट लाइट के अंदर आती है वह साजी की तरी चीज़े आपको मिल ले चाहिए इसको फंडमेंटल और फंडमेंटल राइट कहते हैं क्यों कहते हैं लाइट ही नहीं रहेगी तो लाइगा था आपको पीडिया के फ़र में मिल जाएगा यहां मेरा का मपको अंडरस्टेंड निंगे आपको साथ साथ देने की कुशिश करता रहेगा तो आट तर 21 लेके अंदर आपको 86 में समय दान शंचोगल दो को अब अश्याद रहना है अब ध्यान दीजास के दुवाट के विंगर कुश्राम साय थे एक फ्री है कमपलशनी है अब पढ़ेंगे श्याद के अप्लजे का फरी एक परृटा करें का अपने बच्चे नहीं बच्च वाहे वे भेजे जो आप उसको मिल रहा है देने के तयार है वो आप आपे बिल सके और इसको है fundamental duty के अंदर में इनट्री 묡ियीच कर दिया गया है आर्टिकल um को निर्दोस्थ थाबित करने का अरेस्ट करने आती है पुलिस उसको आप कारण पूछ सकता है कि कारण बता आप मुझे क्यों अरेस्ट करने आ रहे हो दूसरी चीज अपने वकील से अब पहले के अपने जॉब को लेके बहुत जारा वो सीरियस था प्रसंद करता है अब किसी बंदे के लिए आपको काम करना है और आप उसके मर्दूर है गुलाम है तो इस चीज के अगेंस लाने के लिए आर्टिकल 23 लाया गया पहला क्या है प्रोहिबिट ट्रफिकिंग इन सब्सक्राइब करना है अगला हमारा आर्टिकल 24 है एक्जाम के लिए यह बहुत इंपोर्टन आर्टिकल है यह क्या कहता है कि आपके जो चाइल्ड लेबर जो हम कहता है उसको बैन करना वह आपना आर्टिकल 24 है सिंपल सा इसा याद रखिए अब चाइल्ड जो है जो 14 साल से कम की उमर तक उसको हैजार्डस इन्वाइरमेंट में काम नहीं करना है अगर ना आपको हो लिए कोई बच्चा है दस टारिक अंदर सारे गामा पाई लिटिल चैम्स में जाके गाना गया रहा है पैसा काम आ र इस चीज के अंगेंट का ब्रेक लेते हैं मैं पांस मिनट का ब्रेक लोंगा आपकी क्लास को यह से स्टार्ट कर दी जाएगी तो ठोड़ी जरका आप भी ब्रेक लिए इस पांस को शुरू करते हैं दोस्तों ब्रेक के वारे में अपनी क्लास को वापस से रिस्टार्ट करते हैं देखिए हम लोग ने अब दा क्या करा था फंड़ने राइट्स पढ़ रहे थे उसमें हम लोगों ने आर्टिकल साथरी वो आयागा right to freedom of religion देखिए जब मैंने आपको हाँ प्रियंबल के बार में बताया था तो कहा था कि उसके अंदर आपको एक टर्म दिखा था पहला टर्म क्या है यानि कि inner freedom यानि आपको अंतर आत्मा से freedom मिल रखी है तो यह बताएंगे किस चीज की प्रफेस मतलब आपको speak करने की प्रेक्टिक यानि की डूब यानि आप करने की और प्रपगेट यानि की spread करने की ध्यान दीजिए आपका जो संविधान है वह आपको هरा राइट देता है कि आप अंतर आत्मा से आपको जिसको मानना है ध dripping को मान सकते हैं दिखता है अप की तो आपको क्या कहता है कि आपकी जिदने भी है ति क्या कर सकते हैं बशरती इसमें कुछ रिस्रिक्षिंज्स है क्या कर दोस्तों ॉबले को अपयर कुन थो नहीं अपको बशर्थे को पब्लिक और हेल्थ को नुक्साल ना पहुंचाए इसका आप एक्जाम्पल देख सकते हैं कि पहले जैसे जग राते चलते थे माता की इसमें क्या होता था कि रात में पूरे अच्छे से भाजन वागारा सब कुछ होता था मातला है कि वहां पर गीद गाया जात प्रॉब्लम करने के ऐसा उनको लगा कि कर सकती है आपको पूजा से नहीं रोका गया लौट स्पीकर में बजाने पर रोका गया तो इस केस के अंदर क्या करा गया इसमें भी जज्ज्मेंट लाई गई कि सब्रीमाला के नहीं मान सकते हैं उसके बादा मात करो आर्टिकल 27 क आर्टिकल 27 आपको क्या कहता है दोस्तों आप टेक्स वाला पॉइंट धियान रखेगा मतलब क्या गवर्मेंट जो है पहली कीज यह कि आपको फोर्स नहीं कर सकती है इसपिसी धर्म के लिए टेक्स देने के लिए और दूसरी कीज यहां पर यह है कि तब गवर्मेंट टे जत्रा पर खर्चा करेगी इसकेस अंदर जो हमारे जो भुरूबर के अंदर झुलूस निकाले जाते हैं उसको भी खर्चा करेगी हर DN के लिए यहाँपे खर्चा किया जाका जाएगा घ्क्स से पैसा जाना है तो पैसी एक सकते हैं पूरी की पूरी पूरी स्टेट फंडेट इसको उसके अंदर हम बिगिस इंस्ट्रक्शन नहीं दे सकते हैं अगर आगा बात पर दोस्तों आर्टिकल 29 की आरटिकल टैनका ने कींसे प्र망ब है protection of interest of minorities यानि कि minorities के इंट्रस्टा प्रोटेक्शन होना थी नहीं को बचा आप करना चाहिए मगर आर्टिकल 29 के अगर आप clauses में आएंगे इसके अंदर उसने क्या का रहा है इसको एक्स्टेंड का रहा है सब लोगों के आई इसको पढ़ते हैं फुरानी तो जाएंगे आप लो दो ताइटल अपाटिकल 29 इस प्रटेक्शन आप इंट्रस्ट आप मिन आप इस तेजन्गा एंडिकल 29 वन टाथा था सेट प्रटेक्ट कर सकते हैं आपने लेंगविफ को प्रॉटर कर सकते हैं और अपने क्शल्टर को प्रटेक्ट कर सकते हैं सब्सक्राइब करने के लिए अगर वह चाहिए अपने लेंग्वेज को कंजर्फ करना चाहिए वह अपने लेंग्वेज को अंजर्फ कर सकता आप देखते होंगे कि आपको बेंगॉली सभा दिखती है अपने लेंग्वेज को कंजर्फ करने के लिए अलग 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 स्टेट्स के अंदर आपको दिखेंगी विहार में आपको मैसली कि विद्यापीट समारो टाइप विद्यापजी समारो टाइप को चीज़े दिखती हैं यह सबी चीज़े क्या अपनी लेंग्वेज को अपन यहां पर सेक्स वाली चीज़ को यहां पर इंक्ल्यूड नहीं क्या आ गया था मुझे लगता है आपको यह पॉइंट हो गया होगा है इसी सा पॉइंट है यह भी कि आपको थार्टी देख लेते हैं आपको थार्टी चैनल अपूरे सक्षिन को और आप देखेंगे आपको थार्टी के नदर क्या चीज़ है देखें दिए इस्टैबलिश और अडविनिस्ट्र एदिश्टी इस्टीश्ट्यूशन जैसे आप मदरसा देखते हैं यहां पर इसके आपको इसके आपको कभीष होती है तो सबसे बहूं करते हैं डॉक्टर का पास जाते हैं डॉक्टर क्या रिवीव करता है अ उसको अपको उफजार लिए याप को धानन होगा तो आप किसके पास जाएंगे वहाँ डॉक्टर थैए याप को बचाने वाला कौन है सुप्रीम कोडर हाइप है दौक्तर रिव्यू करते हैं आप लिए धाइक बठीवरुकु को बचाना है उसके लिए जैसे कि मैं आपको बताया कि अगर आपको कभी तवियत खराब होती है अगर आपको फंडामेंटल राइट कोई प्रॉब्लम हैंगी उसको कॉन बचाएगा सुप्रीम कोड या है और आर्टिकल 32 के तहट जो सुप्रीम कोड को यह पावन मिल रखी ह है अगर सुप्रीम कोड सुप्रीम कोड सुनिश्चित करें मुझे लगता है आपको नौर्मल क्लियर हो चुका है मौल डेडिया को समझा चुका हूं तो रिट करने इतना टाइम ज्यादा नहीं देंगे अपना यह वहीता पॉइंट्स है कि सुप्रीम कोड यहाँ जारी कर सकती है यह फंडामेंटल राइड पर भी कर सकती है उसका पाइक सब्सक्राइब नामस है प्रहिबिचन ए सट्वरेरी यह और ट्यू वारें टूए यह आपके सामने लिखे हुए है कि अधर आप इसका हिंदी चेक कर दिए अपर सब्सक्राइब हो सकती है कि मैंने अपने हिसाब से पूरी वेरिफिकेशन के साथ आपको हिंदी भी चीज़े दी है यह कहीं प्रॉब्लम ना हो बांकि आगर आपको कहीं कहीं लगता है कहीं इसुए ता वहाप इंग्रिश को रेकिरे करिएगा सब्सक्राइब सब्सक्राइब कोई-घूजदा हो गया सब्सक्राइब कर दो क्या होगा इच डिक नहीं को घर्रेइब कोई-टी कर रहे डवियत्ति का वाद कि अ करती है कोड जो है वहाँ पर कमांड कर देती है इनको किनको अपने नीचे वाले उत्फारिटीज को जैसे पुलिस हो गई कि हैविएस पॉर्पस का रिट जारी कर दिए तो कोड क्या कहेगी इस व्यक्ति को यहाँ तुम्हें लाना है इसकी जो बॉड्डी है उसको पूर्ट कि मदद सही उस्यक्ति को जूड़ने के कोशिश के जाती है जिसलिकी देश्फपर जाचलता है मैं नामस्नामस जो रिट है दोस्वे मतलब कांड के अंदर क्या होता है कि जो भी हमारी हर्फ व्याद है करते है तो अपनी नीचे वाली अथ्वरिटे जहां दीजिए से हमार करते हैं कि कोई काम सही से करना है नहीं करना उसको बताने के लिए आपको इसका इसका देखने को मिल सकता है कि आज से कुछ हमें पहले बीपेस्ट को लिए कि बहुत ज़्यादा मींस भूचाल सा मचा हुआ था कि उन्हें शिफ्ट अलग अलग कर दिये थे और स्टुडेंट अगला दोस्तों है प्रविशन का मतलब होता है तुक पोरवेड प्रविशन को आप धिए मतलब करना इसका मतलब क्या है कि जब मान लोग कोई लोग कूट है वो कोई काम कर रहे है ध्यान दिए जितने भी एडिट्स है इस सबकिसा पावर सुप्रीम कोट कि अगरा हाई अ सुप्रीम कोट है यहाँ पे है का मतलब कर दो उनको ने का केपर करने के लिए के वहां पर रही पर होता है जारी किया जाता है कि उसके वारा घॉनिकर होट खरुट लोग गुट को कहती है प्रोहिपिशन में को रोख देंगे अपने प्रश्वर कर लेंगे अंदर को यहां पर बना दिया गया उनको लगता कि अधर के बाहर का केस है उसको वहीं पर हो लो चिल कर देते हैं अपने बाश ट्रांसफर भी कर सकते हैं यह सारी की देख लिए जो भी चीज़ है रफ्रेंट्स मैं आपके लिए सारी के सारी लिख दिया है यह पीडिया अपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी आप एड़ रेट आर भी ए अंडर स्कूर एस तर्च कर लिजेगा यहां पको टेलीग्राम पे पीडिया अविलेबर हो जाएगी सारी कि आप पढ़ते पढ़ते साथ साथ चलेंगे तो आपको पता यह कूर्स बारा घंटे-पंद्रा घंटे में समाप दोगा फिर इतना आप लोगा भी नही चलता हूं की और मतलब क्या आप इसी प्षिस पर पहुंच गए है और उस पर होने के योगहा नहीं है इस चीज को चैक इसा यहां पर पोंचता है कि अब आप्यों के यहां रेक्ति को उस पोस्ते हटा सकती है कि मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको पांचों के पांचों समझ आ गाए होंगे एक वाज को रिकॉल करें लेते हैं शुटा सब करना कि कोई काम करना या नहीं करना उसके सुनाने की सजाकी अनुमती नहीं यह आपको जस्टिफाइ करना होगा अगर आप इसी गलत तरीके से पहुंचते हैं तो आपको उस पर को खाली करना होगा अभी दूस्तों हमारा अग्रागों इंपोर्टेंड रोब इंट्रस्टिंग्ट अपर्टेंग्ड इंट्रेग है इत्व प्रिंस्पर प्रॉसी यह एकजाम के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है इससे इसका पोश्टन्स आते हैं इसके साथ मैंसके विशलिस पर उस समय हमारे देश के पास यहां पर इंप्लिमेंट करना चाहते थे पर उस समय हमारे देश के पास पैसा नहीं था यहां पर यहां पर नहीं कर सकते थे अभी आप समझेंगे ऐसा कौन सा लो जिसके लिए पैसा नहीं था यहां रखा है उसको हमारे पैसा नहीं सब्सक्राइब कराएं आर्टिकल 21 से के अंदर उसको बाद में डाल दिया गया अच्छे वास्टिए में 2002 कि तहर्ट जोड़ा गया उसे तब समारा फाइनेंस ठीक नहीं थे उनिफॉर्म सिविल कोड जो है हमारा अभी तक हम डेश में इपलिमेंट नहीं कर भाएं उस वक्त कैसे करते आप कंचेप्ट ऐसे समझ लीजिए कि सिविल जितनी कीज़ हो दिया आपको एक क्रिमिनल हो गया एक सिवि सेम सझाए है सब को सांथी मिलनी है मगर हिंदूवीजम में मुसलिम में अलग है कि खिनीटी में अलग हुगया सिविल कोड मतलब इसे मैरेज हो गया डिबोर्स हो गया ऐसा जमारी चीज़े हैं यह सब के लिए जिए सेम करी जानी चाहिए अब यह से उस जना के समाझ में पॉसिबल नहीं थी इसलिए उसको हमने क्लास में कवर कर रखा किस तरीके से डिबेट का पूरा पॉसिबल नहीं कर सकते हैं उसको प्रॉबलम थी वहां पर इसनी जादा भी जाएगी तो जो एक्क्राइटी रहा है वह कम होने जाए बढ़ता ही चला जाएगा और उनको एक अप्लिफ्टमेंट नहीं मिल पाएगी इसलिए उसको खटा दिया गया अब फ्यूटर के लिए कर लेंगे तो जिन जिन चीज़ों को हमारे संभिधान बनने के वक्त में हमने विश्युलिस्ट में रख दिया वही वही चीज़े हमारी के हैं दोस्तों डीपीएसपी से हैं अब ध्यान दीजिए डीपी इस्पी सब्सक्राइब यहां पर समझेना है क्या चैना पार्ट वूर्डवम में भूलने की गलती नहीं कर सकते हैं कि अप ध्यान दीजिए।DuPs का जो है न आपको मैं आपसे किसी बंतेखाव निगा मानुगा हुआ इक फर्टिकुलर जैकट खरीजेनी ने पहली है और आपको पांट में हिजार रुपए का है है। आप कोशिश करेंगे कि अपने बजट को 5000 तक पहुंचा है जो आप उस जैकट को अफॉर्ड कर पाएं तो सिमिलर्ली आप देखेंगे जो डिपी अस्पी को प्रिंसपल और एक्शन के निलोगी से समझ सकते हैं ध्यान दिए ध्यान दिए और सामने वाले बंदे को इसे ग्र आप समय से इसको फैमिली मुश्यताब से रिस्पेक्ट मेंस मिल रखा है अगर आप देखने को यह सब्सक्राइब और यह मानलो आपके परिंसपल रिस्पेक्ट करना फूड का और यहापके एक्शन में कैसे दिए आप खाने को वेस्ट नहीं करेंगे कभी खाने को ठेकें कि आपने जो आपको फैमिली से क्या मिला ये मिला है कि खाना बहुत मेहना से उगाया जाता है उस चीज़ का वेस्ट नहीं करना है कि कई भूखेस होते हैं तो आपका प्रिंस्पल आपको घरवल से मिला कि आपको सब्की मदद करनी है help everyone या आपके एक्शन में कैसा दिख सकत से रिलेटिट होंगे जैसे माला भी कमेंट सेक्षन आप खुलते हैं यूट्यूब पर कई बंदा कुछ भी कमेंट कर देता है उसके कमेंट पर घवराना नहीं है आप यह समझ लिए उसने जो कमेंट करा है अगर अच्छा कमेंट कर रहा है वह उसको किस तरीके के प्रिंस समझा देगा मैं किस प्रिंसली से आया हूं मेरे को क्या सिद्यान से मिल रखिए घजा से गब्यान कर और आ क्या सीपर फीलर वेजी yourself बर जो है दोनों कि दोना गवर्मेंट को एक ही एम की और जाना है एक हमारा है इंडीआ वह हमारा रहिए प्रिंपल्स के वापर होते हैं अभी आप समझेंगे कैसे कि जैसे आप देखे आर्टिकल चारिस के अंदर डिटीयस्ट में डाला गया कि पंचाय के आर इंस्टूट्यूशन होना चाहिए कि इस चीज़ को यहां पर एक्षां के रूप में ले आया गया इसके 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 इसको चुट्टियां होती है उसको बढ़ादी गई कुछ आप जानते में टेमें क्या होता है मिलती है में जिसमें सोला थे कि अब उसको चौवी सब्सक्राइब कर दिया या क्यों इक वार क्या है प्रवाइड आइट टूब इस लाइड उस पिवर्क को प्रोवाइड करना उसके लिए मन रेका चिवारण आप जानती हैं आर्टिकल 48 क्या ues स्यलाटे हैं भॉरीद एक्षर उल्हालिच यू सब्सूरे करने कृक् OMOR सब्सक्राइब कर पाएं जो हमने कभी सपना देखा था ना इंटिन फॉर्टी सब्सक्राइब देश के आजादी के बाद हम जिन सपनों को लेकर हम बढ़े थे उन सपनों को पूरा करने का हमारा उद्देश है इसमें एक पॉइंट गाल के इंग्जाम में कोशन हाता है यह इसका मतलब क्या इनके ऊपर आपको सजा नहीं होगी तोड़ने के हिसाब से कहने का मतलब फंडमेंटल राइट आपका ब्रेक हुआ है आप सुप्रीम कोट चरे गए ब्रेक हुआ हिसके आप नहीं जा सकते बीपेश किसी चीज़ को बन गया तब भलब ही चले जाएंगी यह तो हमारी विशलिस्ट है ना अब जैसे मानलो मैं आपको बोला कि आपने मालो मानलो जैकट मंगा लिया और एक जैकट में रखा है जैकट मंगा लिया इसमें कोई प्रॉब्लम हो कोई तो इसके अधर आपके रिप्लेस्मेंट की जाएगी वहां पर ठीक किया जाएगा में प्रॉड्स आपको बाटा इसके सालाट पुछ नहीं कर सकते ना स्यम यहां पर कंसेथ है फंडामेंटल राइट आपना ओर्डर कर लिया है यहां का विशलिस्ट में है इसमें सामडिक्राइट बन गया तो उसके लिगल राइट में चीज मिल जाएगा आगो प्रॉडि की धारना को फॉलो करते हैं जैसे कि लोग में एक्वैलिटी राना इंकम की डिस्ट्रिविशन को घटाना उसके बाद वुमेंस और मैंस को बराबर पे करना इस तरीके की जो चीजे हैं यह हमारी सोशलिस्टिक प्रिंसपल हैं गांधियान प्रिंसपल यानि गांधी जी के ज उसके वाल हमने देखा कि जो हमने वह पड़ाता जो हमारा आर्टिकल एक किसे में जोड़ा एद्विकेशन देना चिल्टर्स को वह हमारा लिबरल इंटेफ्लेक्शन में आजाएका आई यह देखने करके फटाफ़ अब्लीट करते हैं यह से आर्टिकल शक्रिश्मापको बनाना पड़े manifested को घ helt चीजद मनाना पड़ाना पड़ेका में महल अनुआ पर रॉडब क्र favour वेलफेर को प्रमोट कर सके यानि लोगों का अगर प्रमोट होगा ये चीज़ हमारा में उद्धेश है डी प्याइसप का उसकी शुरुवादी आर्टिकल है बहुत इंपोर्टन आर्टिकल में आ सार क्या है कि लोगों के वेलफेर को प्रमूट करना इसमें कापने सारे प्रिंसपल है एबी सीडी का क्लॉसेद है जैसे मैं आपको बताया कि लोगों में मैंनी मनी का एक जोगा सब्सक्राइब करना चाहिए जैसे आपने देखा हुए करी आपको किसिस के अंदर फ्री जो को वकील होता है आपको फ्री प्रवाइड किया जाता है वापको आपको आर्टिकल सब्सक्राइब करें कर देखा है हमीशा याद रखी जो हिए वो हमाराई परमुशिन अब्रोमस ऑप्रेति teu सवसाइटी ज़ो है और सब्सक्राइब आगे पंचाइच के साथ बहुत ही इंपोर्टेंट आर्टिकल याद रखना आर्टिकल 45 आपका क्या है प्रोवी प्रोवीजन पूर्ली चाहिए अल्रेडी पर लगता था इसी के साथ मैं आपको लिंग करा था आर्टिकल 21 एको आर्टिकल 46 को अगर मैं देख जो पीछे की explanation है वह मैं आपको साथ साथ देता चलूँगा इसके उपर बहुत जड़ा डिटेल में भी नहीं जाएंगे तो बहुत लंब हो जाएगी एक्जाम के जो आपको इंपॉर्टेंट में आपको साथ साथ मार्क करता जाओंगा और इसको समझने करें जो अंडर्स देखते हैं और्गनिशन अगरी कल्टेर अनिमल हस्वेंटरी आर्टिकल फॉर्टी एट आपको वाइलाइफ प्रोटेक्शन के ऊपर है आर्टिकल फॉर्टी नाइफ करना इसका जुडिशी ली को और एक्जिक्यूटिव का यह मारी न्याय पालिका जुडिशी हमारी का लेजिसलेचल तीनों के बीच के डिफ्रेंस को बता रखा है मैं उम्मीद करता है महाला कि इस चीज़ को देख लीजेगा अगर किसी को जानना हो उसको प्रमोशन आप इंट्रेशनल पीसन सेक्वारिटी अब ध्यान दीजिए विस सारे के सारे आर्टिकल आपको बुक में अगर पॉलिटी तरीके से इनी चीज़ को डिटेल में पढ़नी है अब कोर्स के अंदर आखे देख सकते हैं एक एक आर्टिकल बहुत डिटेल में तरीके से समझाया गया है पर यहां पर हमारा पर पर पस एक्जाम है तो इस प्रिफेंगे देखें आपका आर्टिकल 38 याद रखेंगे यह आप नहीं भूल सकते हैं आर्टिकल 40 याद रखेंगे अगर डिपेस्पी से कोशन है इस से जरूर आ सकते है आर्टिकल उसके बाद आपका इसमें आप 43 वी को परेटिव सोसाइटी का याद रख सकते हैं यह कई बार एक्जाम में पूछ लेता है आर् यह आर्टिकल 14 आपका युनिफर्म सिबिल को याद रखेंगे और मैं आपको यहां पर दो पॉइंट और क्या क्या बता है इसे कि मिस्कर दिये क्या कि एठीक है मैं आपको जो यहां पॉइंट्स बताया है तो मैं आप मेरे लिया रखेगा आईरिस को याद रखना है उसके बार हमें क्या याद रखना है ऑसके लिया गया है उसके बार और एक आर्टिकल फॉर्टिएट एक को भी आर्ट कर दीजेगा तो यह जो चीज़े हैं इसको आप डीपी एस्पी के केस्ट में दोस्तों बिल्कुल भी नहीं भूल सकते हैं बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट होगा आपके लिए उसके बाद को ऐसे डिरेक्टीव है जो में पार्ट को के बाहर में रखे हैं आनि हमारी छोफ में आप मेरे आपने आपने लाइख़ जैंड एपिज अब एपनेशन सी ऑधिनिनिस्टेशन है बसर्थ से आपकी जो प्वालेटी है वह कंप्रमाइज नहीं होगी अगर आपके लिए भी ग्रैजिवेशन ही आपके सीजिया क्यरे क्लाइफिकेशन है और यू आर ओवी सी वाले हैं उनके लिए ग्रेजवेशन है तो क्वालिफिकेशन यानि मिनिम्म क्वालिफिकेशन चाहिए वह दोनों के रहे सेम है अगर मालों यहां पर यह कहा जाते है कि क्या क्या से कम क्या न हो क्वालिटी में रहने कशने सी वह और आप उस्समान से किया और जैनाते तो जब मैं छोटा सब्सक्राइब कोई चीज समझ आती है उतना अब मैं मैं समझ सकता हूं वो कि मैं यहां पर हिंदी कंदर में भाशा सीखनी पड़ती तब उसकी समझना पड़ता है जैसे मालों मैं पांस सार का था उस समय तक के पहाड़ा याद कर रखे थे तो कि मैं मैं इस तरीके से अब यहीं पर पहले मैं टू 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 जा फोर करने में आथा तो टेबल की बेसिक अंडर्स्टेंडिंग नहीं ले पाता इसी तरीके समझा करते हैं कि जो मदर टंग के अंदर अगर बच्चों को प्राइमरी एजुकेशन दी जाए जिससे उसकी अंडर अब आपको पता है कि हिंदी पढ़नी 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 है जिससे लोगों को हिंदी आया और कम्निक्रिशन के अंदर हिंदी है कि लेंग्वेज का माध्यां बन सके अध्यान दीजे का अभी जितनी भी चीदे पढ़ी है यह हमारी अब आप आप सोसे हो चीज है जो होनी चाहिए हो चीज़े हो चुकी है समय के साथ जैसे हमारा जिश आगे बढ़ेगा बज़ाट आएगा जो जो चीज पैसों के कारण कर दी जाएगी और तो समाज के कारणants नहीं हो अब आपने देखा होगा कि यहां पर कर देड़े लाने की बात करए लोगोउन को भी रिलेट ना कर पाए जैती बड़े लेईफciones से यहां पर जब तक यह चीज completely खतम नहीं होगी, तब तक UCC को लाना बहुत ही मुश्किल पड़ेगा, यहां पर सारी की सारी चीज़ हमारी विशलिस्ट की है, वो पैसों के का रहनी प्रॉब्लम नहीं है, जिसे मालब ड्रस मंगाते हैं, अब ड्रस अगर आपको मालों को फट कई चीज़ इस कारण पूरी नहीं है कि पैसा नहीं है, और कई कारण कई चीज़ इस कारण पूरी नहीं है कि महां पर जो समाज है, वो चीज़ को भी accept करने के लिए तयार नहीं है, प्रेंट्स हमारा अग्जा टॉपिक का फंडामेंटल ड्यूटी पार्ट फोर ए यूए अगर आप इसके अंदर हमारे क्या है, कि इंद्रा गांदी की गवर्मेंट्ट इनो ने क्या सोजा कि जैसे हमने यहां पे लोगों को जैसे मालों हमाने सरकार को यहां पे दे रखा है, कि आपको यह चीज़े सोच नहीं है, लोगों के लिए लोगों के अंदर भी जाहरुकता बनानी चाहिए कि वह भी देश के लिए सोचे, इसके लिए क्या करा गया, स्वारं सिंग कमीटी की रेक्मेंडेशन पे जल्दी से लेख रहेते हैं, आर्टिकल इक्यावन ए है, पूरा पूरा इसके लिए पार्ट के है, यह से लेकर के की तक है, टोटल ग्यारा है, सुरू मां दस्थे एक को ऐड करा गया, अभी देखी हैं, क्या क्या है, पहला कहा है, तु आ वायद को फालो करेंगे, ने शेख की के आइडियों को फॉलो करेंगे आर्टे का लिक्तियावन एक बीबार को देखते हैं क्या कहता है तो चेरिश एंड फॉलो नॉबल आइडियों विच इंप्वाइड अपर नेशनल स्ट्रगल फुरीडम जिनके हिसास हमें फ्रीडम मिली हमें उसकी भी यहां पर रिस्पेक् करते थे अब दोनों में से कोई गलत नहीं है अब यहां पर इनके रूल्स को फॉलो करें इसके उपर काफी हत्ता यह पॉइंट रखा गया है कि आपको है क्लियर करना चाहिए कि हम यहां पर किनके रूल्स को हमें फॉलो करना चाहिए कि उसके बार आर्टिकल चावन ये का देख लेंगे अगर देश में आपको जरुत पढ़ती है कंट्री को कि उसको आपकी सर्विस के आवरेश रखता पड़ेगी अगर मानलों कि आज डेश केवजाना आपडा आजाए या कोई अटायक आज है तो वहां पे आपको भी वह जाना पड़ेगा देश की शुरक्षा के लिए से युक्रियानी कंदर आपने देखाता है लोग गए थे लोगों को बताने के आप विशक्ताने हों खुदी इतना तयार रहते हैं कि अट्राइक में खुद नहीं सोचें कि खुद सब के सब तयार रहते हैं जाने के लिए आर् जाती है उसको पूरी तरीके से त्याग देना है उसके बाद हम देखें कि आर्टिकर क्यावने का एक है अगर आप देखेंगे हमारे सौट के स्टोला एंपायर है उन्होंने पूरा पूरा इंडोनेशिया बगरा तक सब क्याप्टर कर रखा था आज आगर आप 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 इंडियन कल्टर की चीज़े दिखेंगे हमारा देखें का कल्टर इसनी पूरी दुनिया तक है उन्होंने प्रिजार कर रखा है तो हम लोग अपना दाइट तो है यह ना कि हम अपना कल्टर को प्रिजर्व करें तो यह हमारा एक फंडमेंटल ड्यूटी है यानि वो चीज करें वह एक कंप्रशन का भाव रखना है अगर आद देखते हैं आटिकल अवने का एच का सइंटिक ट्रम पर हमें अपना डेवलप करना है दोस्तों हम किसी वीचित को सचेंटिफिकली रूप से सोचें यह डेवलप करना हमारा आटिकली क्या वने के एच के अंदर दे अगर अपने नाम बनाएंगे आप अपने नाम को बनाएंगे तो उससे देश का नाम बनेगा अगर मान लीचे आज विराट पुली सब्सक्राइब कर देश की रिस्प्रेटर बढ़ेगी वही आपका क्या बने का जेए क्या वनेगा आपको क्या कहता है इस चीज को प्रवाइड कराना प्रवाइड के बच्चे है इसको आप बिट्वीन कर दीजेगा प्रवाइड कराना तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको इस चीज समझ आई होगी और इसको आपको आगे बढ़ाते हैं दोस्तों अपनी क्लास को आगे बढ़ाते हैं ध्यान दीजिए हमारा अगला टॉपिक है वह हमारे समझ विधान का पाइड है यानि की यूनियन है यह पाट आपके एक्दाम के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है ध्यान दीजिए जब भी हम यूनिय इसकी जो मीनी बेसिक शुरुबात है वह हमारे समझ विधान में दे रखी है वह हमारे प्रेसिडेंट से रखी है प्रेसिडेंट का पोस्ट है इंडिया में वह हमने यूसे से इंस्पायर होके लिए है ईंडियान रखेएंगा इंडियान प्रेसिडेंटटब के अंदर प्रेसिडेंट ऑन दे पावर में जमीन आसमान अब डी कि Seo और हूं अगर आप वाख परेंगे छूणी जी मोनार्त होती है इसे पहले कुईन कि है इस तरीके की आीप देख सेखते हैं कि पावन की ब्रेटिस क्राउन जैसी है अच्छा एक चीज़ ध्यान रशना दोस्तों आर्टिकल 52 के बारे में पोस्ट प्रेसिडेंट जो है ना इसको आर्टिकल 52 के अंदर बताया गया है आर्टिकल 52 हमें यह बताता है कि भारत में राश्चुपती होंगे इसको आप ऐसा समझेंगे कि जो प्रेसिडेंट होते हैं कि उतनी पावर्स नहीं है कि आपको हम बताओंगा आगे जब हम पढ़ेंगे हैं इन सब के बारे में तो आपको बता चले प्रेसिडेंट की पावर है उसके आपनी पावर सुछनी नहीं रहती है ध्यान रकिसींट होगी आटिकल 53 यह हुए के प्रेसिडेंट्स होगे एक्जिएटिव के उस सभी के सभी प्रेशिजेंट के नाम पर लिए जाएंगे उस सब्सक्राइब करने चाहिए प्रेशिजेंट का होगा है यहां देख सकते हैं प्रेशिजेंट का देखा होगा एक वीडियो काफी वायरल भी हुआ था पहले कि वो एसेसवी देने गय थे यहां पे एयरफोर्स के अंदर एफस्वी दहरागुज के अंदर वहां वह आउट हो गये थे वहां से जब वहां राश्पती बनके आयो बाद में अपने अपने टाइम में तो अपना फ्लाइव टोड़ाना सीखने के कोशिच किया अब तब उन सब्सक्राइब करें अब इसके अंदर ऐसे खास बात क्या है देखें दोस्तों कि इस आर्टिकल में बहुत बावाल हो रखा है बावाल कि सरीके चे हो रखा है इन्टर कांदी जी ने करवाया था उससे उन्होंने क्या करा रहा इस बावाइब जोड दिया या यह बाद दिखा नहीं था राश्पति या आपने हमारे उपर हमाने ना माने अब पहले वैसे मान लेते थे अपनी कि ठीक है और प्रशानमंदरिक आड़ आड़ाइस से क्य क्या कर आइसको बाउंडिंग कर दिया कहने का मतलब क्या पहले यह बाइस वर्ट है यह अयह मेरे साथ गलत हो रहा है तो इसमे वापिस से बदल दिया गया वादिशन सम्विथान संचुना उन्हें सो अठतर द्वारा कर दिया गया बाउंडिंग वर को हटा दिया गया और कहा गया राश्मति कि से ठीक है आप भी चुनके आए है आपकी वी रिस्पेक्ट है सो इसके से करेंगे आप उसको एक भार वापिस भेज सकते हैं पारिवाटिके आपbnे इस चीज को वह और रास्मति कैस्टी कि चुनके आए हैं एंपी सर मलस से चुनके आए हैं लोगों के जो विचाए थोरी से अब आपने आर्टकल 58 के सामने यह एक आप्टा एंपोटेंट आर्टिकल payment दे उसको office of profit कहते हैं अगर आप कहेंगे भया आपने बताया कि राश्टपती जो है या आप मैंने नहीं भी बताया अगर आपने वालों पहले की class नहीं ले रखी होंगी तो आपको अगर मालों यह लगता है कि राश्टपती वाफिसे राश्टपती बन जाते हैं जो गवर राश्पती के रूप में रहते हैं इसका अलावा जो पॉस्ट्न पॉफिस अधार में रखा जाता है और फिस अधर प्रेसिएंट हो गया व्यपि हो गया गवेर्नर वोगया मिनिस्टर्स हो गया अगर माँ बात कुर राश्पती के ओड़ के बाले में उनका ओज जो हो ति अलग से भी एक बार कर लेंगे पर साथ साल पढ़ते रहेंगे तो मीन्स याद आसानी हो जाएगा है अगर जो उनका अगर आफिस खाली हो जाए तो दो तरीके से हो सब्सक्राइब करवाना पड़े का उनको 6 महीने के अंदर और अगर वो एपसेंट हो जाए या अनेबल हो जाए अपने डिस्टार्ट करने के लिए फंक्शन मतलब क्या वालों कहीं घूमने चले गए या फिर वालों कर सकते हैं घ्यान दीजिए अगरा बात को इलेक्शन प्रेसिटेंट की दोस्तों इलेक्शन प्रेसिटेंट एक बहुत इंट्रस्टिंग टॉपिक है और बहुत कंसेक्ट्वल टॉपिक है मगर अभी हमारे में फोकस है वो क्लास को एक्जाम औरियंटेट रखने का कमेंट सेक्शन दोगा लोड़ करवा दूब अगर आप लोगों को सच में उसको जानतारी लेने की इक्शाफ होगी तो ध्यान दीजिए एलेक्शन प्रेसिटेंट के बारे में देखते हैं एक्शन प्रेसिडेंट में आप यह समझें पहली बात एक एक इलेक्टोरल कॉले और जो एलेक्टिट में इस से मिलके बना होता है अब आप कहेंगे एलेक्टिट में एक्शन प्रेसिटेंट में इस से हाँ यहां पर वोट करते हैं और ध्यान दीजिए इसको यहां के तरीका होता है इसमें दो तरीके हैं है हमारी सिस्टम है उसको सिस्टम के हमारा एक प्रेपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन सिस्टम और एक सिंगल ट्रांस्परेबल बूट सिस्टम यह दोना बहुत इंट्रस्टिंग चीज़े हैं अगर आप बोलेंगे तम आपको अप्लोड कर दूंगा चीज़ का तब तक आप प्रेज्पेक्टेट से यह दोनों की दोनों की चीज़ों को मत भूलिएगा राश्पजी सब्सक्राइब किस सिस्टम से रेक्ट होता है प्रपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन सिस्टम और सिंगल ट्रांस्परेबल बूट सिस्टम गोलों दोना इं सब्सक्राइब करना पड़ेगा अनुमोजन करना पड़ेगा और उसके बाद हमारे प्रस्तावित करेंगे वापिस समझेए पचास बंदें को चुनेंगे यह बूलेंगे चुनेंगे असस्ट क्या लिखेंगे कि ठीक है मैं प्रस्ताव करता हूं कि व्यक्ति को बहरा राष्मती बनाना चाहता हूं और उस पचास के साथ पचास को अनुमोजिद भी करना पड़ेगा तो आप यहां तो यहां पर चाहिए प्रस्ताविद करना पड़ेगा और 20 को अनुमोजिद करना पड़ेगा अगरना इंपिच्मेंट की बाद परसे बहुत बहुत अन्टरस्टिंग सा प्रसेश है जहां को अनूरींट यहां इनक्राउंट सीटी का जाता है पर आपको अपने आपको उसके वाद अगर बात करेंड तो वीटो पावर की तो वीटो पावर की अभी अभी आप सक्षिट्रों को इसे समझ जाएंगे साथ पास कर सकता है या उसके पास क्या क्या आल्टरनेटिव से अगर मानलोब प्रसिज्डेंट के बैस को बिल आया तो पास कर देगा या क्या चार सकता है देखते हैं वह क्या करेगा या फिर रोक देगा गया प्रेटर्ण कर सकता है तो प्रेसिडंट के बास तीन चीज़ें अगर आपके बास आएगी मालुन मैं आपके सामने लोग अफकर करता हूँ कि एक काम को आप मुझमत क्वाओगे आप क्या कर सकते हो पहला वीटो है एपसुलिट वीटो यानि पूर्ड वीटो का अंदर क्या है कि प्रेसिदेंट को क्या करा पुरी तरीके से रोग दिया पहले बिल और डिफ्रेंस जानते हैं क्या नहीं जानते हैं कि बना देता हूं जब भी प्रस्तावित की जाते तो बिल होती है अब बिल लोकसभा राजसभा प्रेसिदेंट तीनों से उसके बन जाता है कहने का मतलब क्या कोई बिल है और राश्पाजी तक पहुंचा है और राश्पाजी उस बिल को यहां पर साइन नहीं करता है रोग देता है ध्यान दीजेगा एपसुल्यूट वीटो जो है भलाई आपको ल है वही तो यहां पर लोकसभा राजी सबास पास करा के भेजी है वह राश्पाजी जी को क्यों मना करेंगे कि साइन मत करिएगा दो केशिस के पहला क्या अगर कोई प्राइवेट मेंबर बिल पास होके पहुंसता चला जाए या जो नोन गवर्मेंट वाला बंदा है उसकी चला जा जाती है अगली बारी मनों सचिन पाइलेट यहां भारत के प्रधानमंतरी बन किया रूप में अब सचिन पाइलेट जी को क्या लगता है कि यहां पर पुरानी सरकार जो बिल पास कर गई गई उसको एक्ट नहीं बनना देना चाहते तो वह यहां पर चाह गारे है को बोलेंगे कि ठीक है पुरानी सरकार जो घेजी कर आई है न उसको अभी आप रोक दीजिए उस पर अप्सल्यूट वीटो लगा दीजिए तो दो केस में लगता है पहला केस तब प्राइवेट मेंबर पास करते और दूसरा केस का अगर मान लो कोई दूसरा रेखती अप बिल बिल पास करा के चला जब साइन होना है बस एक्ट बनने के लिए नई सरकार बनके आती है तो उसको आप रोक देगी कि ठीक है आप इस विल्कों एक्ट में मद बरेंगी कि यहीं चीज़ा के पास वहीं पॉइंट रखेंगे आप देख सकते हैं अगर वापिस वह चीज़ के पास आई तो उनको इस के अंदर साइन करना पड़ेगा ही पड़ेगा प्रसीडेंट के अपास आप इसके अंदर आ उस में पास वापिस वेजा उसको वही रखें सवाप कर दिया आगरा प्रसीडेंट की औरिनेज मेंकिंग पावर यह आपको इज़ाम के लाए रखना आर्टिकल एक्सोंट यह कोस्टन इतनी बारा रखता है कि आप कोई भी प्रीवियस उठाएंगे आर्टिकल एक्सोंटाइस को आप नहीं भूल सकते आपको थोटे से जाते हैं राष्ट पती से अध्यादेश देते हैं कि अभी-भी देश में इस जीज़ में यह यहां पर यहां पर अचानक यहां लाध रहते हैं राष्ट पती से और वो कानून उसी तरीके से संसर्थ द्वारा पार कोई कानून होता है अब वह ऑर्डिनेंस जो है दोस्तों जो राश्पषी द्वारा बनाया गया है वो तब तक लागू होगा जब तक अगला सत्र ना आजाए अगला सत्र आने के छे हफ्दे के अंदर उस चीज़ को उस ओर्डिनेंस के ओवर एक्ट्वाजी में लॉग बनाकर उसको पास करने का तो अगर मैं आप से पूछकों मैक्सिम्मम कितने समय के लिए रह सकता है हमारे देश में मैक्सिमम दो साथ लोग मुचमा श्या महीन का गयाप रखा जाता है रखना जाना चाहिए मैक्सिमम व आपको आर्टीकल बहुते करते हैं बहुत ज्यादा बदल सकते हैं समॉप कर सकते हैं अलग अलग किया जा सकते हैं इंदीजे है क्या क्या है परला मतलब क्या शमादान पूरी तरीके से माफ कर देना वह हमारा क्या होता है पूरिंचा कर दिए जैजude करीं के लिए अभी लेए रिप्लाइट क Nä किते हैं डिया होता है अपको लेसर पनिशमेंट दे देकी जाएगी किसी की हिसाब से आपकेज आपके शाया लंक हिसाब से हुए कर देना उसका नेचर को बग़े दिया सहां मानलों कि आपको दस साल की जेल मिल रखी है त्यम टाइप की जेल को 6 साल कर देना वह हमारा रेमिशन होता है और कमधिशन का मतलब होगा चेंज कर देना चेंज मतलब क्या सब्सक्राइब करें हैं परिशमेंट को एक टाइप से हटागे द आर्टिकल संतावन आपको एलेजिटी फोरी एलक्षन है आर्टिकल अंठावन में क्वालिफिकेशन दे रखा है उनका 59 में आपको कंडिशन में प्रेसिटेंट आफ एक्ष्टीम ओथ है 61 में इम्पीजमेंट है प्रेष्ट के आपको प्रेष्टरम औरुटिय। अब करने के लिए आर्टिकल पानेइस घृ करने के लिए कि ghosts और खरेशलके में आपको क्योंट तो है आख जान चुकि甚麼 आपको पता है कि प्रोविजन से मिनिस्टर की अपॉइंट्मेंट से इंडिया आपके एक्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है इसको आप भूलने की गलती नहीं कर सकते हैं आपका कंड़क्टर वित्यों सब्सक्राइब इंडिया है इसके अंदर से आपको आप बिल्कुल नहीं भूल सकते हैं वह आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और 61 बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है इसको भूलने की आपको परिमिशा नहीं है बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है अगर मनुआ कुछ चीज जो नहीं नहीं देगा तो आर्टिकल के फॉर्म में दिख लेंगे इसको आप भूलने की गल्ती बिलकुल नहीं कर सकते हैं उसके बार नहीं कर सकते हैं उनियाल चींटी सब रहा को इसको n बिठा लेना है जैसे आज आज आपने पढ़ा बूलने की परमीशन ही नहीं आपको पावर मिल रखेंगे प्रेशिटेंट की ओर लिख प्रेशिजन करने की और प्रेशिजन जो है उसे कौट के ज़से त्याद है आर्टिकल एक सो बारा याद है यह ऐसे आर्टिकल्स है इसको भूलना आपको बिल्कुल भी अलाउड नहीं है अगर आप अपनी तैयारी को अच्छी लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं यह आर्टिकल्स आपने अभी पढ़ा अभी ही यार्ट कर लिजे जितनी बा करते हैं यह हमारे मैंने जिस तरीके उनका हमने पढ़ा है इस तरीके इनका होता है और सिंगरंब वोट सिस्टम होता है विल्कुल सेम है इसमें राजय सभा की मेंबर होनी ती हमारे वाइस प्रेसिदेंट होते हैं वाइस राजय सभा के एक सफिर्ट चेर्मेन होते हैं आपको बता दूँगा वहार प्रेसिदेंट में कौन सीजी दिलाते थे मगर वीप को कौन दिलाएंगा उनके द्वारा अपॉइंट की बात करते हैं अगर आपको एक्स ऑफिश्यो का मतलब नहीं तो मैं आपको बता देता हूं एक्स ऑफिश्यो क्या होता है अगर आप मालों किसी पोस्ट पर हैं उनको फोले सब्सक्राइब ना पिलते रहते हैं इस जीज की सपर सब्सक्राइब मिलते रहते हैं अगर सब्सक्राइब के बाती है सिंधिया हुगे इन्हें लिए आरो यह रहना है और आठीकल विसु कि अनुग रॉठकस प्रसद्राइब करना इस की सब्सक्राइब के अनुग्छ एक इस तुख देशेन्ट और पर टुखेन अग़र चुक्यें करते हैं एलेक्टोन क्योंकि वास प्रेसिदेट करता है वही नहीं कर सकते हैं दोना क्योंकि की सबस्क्राइब करता है शहींग साई जिसका था अल्रेडी जैसे दिम्धार प्रिशिए पढ़ा था फिर्षी मिलर तरह पर जा नहीं आपको बहुत ज़रा डिफरेंसे नहीं रखी है में डिफरेंसे क्या थी वह हमारे लोग सभाव के लिए इनको राज़तवा के लिए लिए होना है बस एक में डिफरेंस यही था बांक की चीज़ा लगा स्मिलर तल्टी जाएंगी उन्हीं से मीज परिलर परिलर आप ड्रॉक कर चकते हैं उसके और आर्टिकल सेवेंटीवन क्या में बेटर रिलेटिंट वर कनेक्टेट विदी एलक्षिन वाइस प्रेशिदेंट यानि इनके इलक्षिन में कोई प्रॉब्लम आती है तो वह सी रिसीज को सुप्रीम कोड जज़ करेंगे उसको हिसाब करें कि उसके ब दियान दीजेगा कांसल अब मिनिस्टर यानि हमारा मंद्री मंदल है देश को वास्ते विक्ता में वही चलाते हैं मैंने आपको बताया था कि एक्वर डिसीजन जो होता है वह हमरे राश्टपती के नाम पे लिए आ जाता है वह एक्वर डिसीजन लेने वाली बॉड़ी हो होती है इसको हेड्मारे प्राय मिनिस्टर कर रहे होते हैं इनको आप तीन हिस्सों में बाण सकते号 में मिनिस्टर में मिनिस्टर में दिख लिए है क्या है कर डिए बनतो मिनिस्टर्स मतलब के जैसे आप देखेंगी कि हमारे पास अमित्षा है राजनाथ सिंग है ऐसे मिनिस्टर्स है जो एक अपना कैबिनेट बनाते हैं और जितने भी मैजॉरिटी ऑफ डिसीजन्स होते हैं वही लोग मिलके लेते हैं तो एक्ट्री मैं आपको बूरूँ का मिन अपने मिनिस्ट्री के और यह क्याबिनेट मीटिंग को अटेंड करते हैं कि मिनिस्टरी की बात पर दियान दी जाए हैं यह यह हमारे उपी बिहार जार्खन नहीं है यह रहने निशे होते हैं जैसे करने के लिए गुलाया जाता है नहीं करते हैं नहीं होते है वह हमारे सबस्तुमिक सब्सक्राइब को लिया जाएगा उसके अंदर से ऐसा नहीं है कि अगर कोशा जाएगा जो क्याविनेंट का वही वही पूरी कॉरी पूरी कलेक्टिव टीम का डिसीज़न मां लिया जाती है अब प्राइम लोग क्या कैते हैं अगर आप इसको याद करने तक है तो मैंने कैसे याद कर रखा था है कि हमारा ट्रैक्ट यानी ट्रैक्ट में मतलब कि एक्ट में है फेक्ट वाला वह हमारे क्या है प्रेसिटेंट है जिसना मैं रहां से जियूर को याद कर रखा था पहुत है आप उस चीज को यूज सब्सक्राइब के No हमारा क्या आपके परिजदर निटर को कान्स मिनिस्ट्र से मंत्री मंदल व पूरा पॉइंट करवाएगा वह भी प्रेसीडेंट करते हैं आर्टिकल चीए टर्ट जनरल वेंडिया बहुत इंपोर्टेंट आडिकल है दोस्तों इसको आप इस तरीके से याद कर सकते हैं दोस्तों कि यह व्यक्ती जो है इसके बाद काफी सारी पावर से परिए कि यह जो आप किसी भी आपको पूर्ट में जा सकते हैं सेशन में जा सकते हैं जा सकते हैं इसको आप नहीं भूल सकते हैं इसको हमने दो हिस्तों में बारे में देख सब्सक्राइब करना है अभी आपको शंचिप्त में बताऊं लेजिस्लेटर का काम क्या है उस लोग को इंप्लियमेंट करना और रही नजादर रखना की काम सही से हुआ है कि नहीं लौ बना है कि तरीके का बना है तरीके का में फांट पर यू नंग बता दिया था है यू नियुण सब्सक्राइब करें लोग सभा और कॉंसल आप पीपल हो जाएगा स्टेट अब यहां पर स्टेट और यहां पर पीपल ऐसा क्यों दे रखाए प्रिसीडन्ट तो समझ के राश्ट्पती हैं वो रिप्रेजेंटिटिव स्टेट से चुन के आ रहे हैं राजसावा है राजसावा के बंदों को एक्ट करा है इसलम को चैट कर रिप्रेजेंटिटिव है लोग अपने हिंदी नाम राजसावा लोग सब्सक्राइब करा गया था और राजसावास कहते हैं लोग सब्सक्राइब अपने इंडियन को सब्सक्राइब करते हैं यह सबी कि सभी की सबीची आपको पीडियाफ में मिल जाएगी अगर तलीग्राम को ज्वाइन कर लेना अगर आपको फटा-फट करते जा रहे हैं अगर आपको अपको पढ़नी होगा नोट में क्या-क्या है तो आपको मैं अगर आपको प्रेसिदेंट का साइन नहीं नहीं बनेगा मैंने वह ख्रास के शुरुवात में बताया था कि एक तरह होने वाली है प्रेसिदेंट के हGU और आपको दिखना शुरु हो धाएगी ऑब erzähle मैंने बने यह त सब्सक्राइब की वेृजरास के स्टेट से या ऻणीन टाव्यटोरी सब्सक्राइब चाहते हैं एन उमीन दशन्यान पर syntार मेंबर की सुनते हैं वैसे यूट्टिस सुनते हैं प्रसिर्ट करते आयट के फीर्ड से इन विल्स उती है उन्हें सो यहां भी अंदर अउलीट करके शन कि अesser मंत्री बने क Zurich आणे की नहीं है और रहा हमात पूलिया रखा हुआ अगर है के अवम्हाद कुनहीं सिंपल है रिप्रेसेंटेशन ऑफ स्टेट्स होता है कैसे जो लोग चुन के आते हैं यूटी से भी लोग चुन के आते हैं और नॉमिनेड़ मेंबर पहले यहां फे अंगलो इंडियन का था पर अब उसको हटा दिया गया है अगलो इंडियन्स थे जिनकी अंग्रेजिया ने इंडियन्ड वाले ऐसी जगहों के थे और वो इंडिया में आके बस गये थे अब जब पूरी की पूरी इंडिया को ब्रिटिशर्स में शोड़ा तो कुछ व्यक्टियों नहीं शोड़ा तो उनको भी हमने स्पेशल राइट देने चाहे इसलिए एंगलो इंडियन्स को भी सीट रिजर्व करके दी रखी थी इसको अभी अमेंड्मेंट करके हटा दिया गया है कि अगना बात पर दूरेशन की दूरेशन देख लीजेगा दोस्तों अब राजसावा की बात करूं राजसावा कभी भी अंत नहीं होता के देखा हो राजसावा में जब् कि आ उसका दो साल बाद उसका प्रोन पेहले जिसका शेशल पुरा उसको हटा दिया गया उसके आप पहले का शेसल को रहा तयो मेंष हटा गया जिल्सूंपल वहाशा में समझेет हो याइग से समय कि है कि माल будут राज्य सभाके अंद्र इतική में बर से तब से फाले किया हुआ मालो यहां पर बंदा करता है ले इंट्री करेंगे इस मौन्हों करें यहां यहां चलता रहता है यहां our इस डब्बे में आ जाएगा और यहां में नए बंदों की एंट्री होगी तो राज्य सभा कोई बनता है पर कभी भी राज्य सब्सक्राइब से डिजवाल नहीं होता है कि कि राजित कर दाव इस साल में पर जाते हैं उनकी सीड फ्रेस्ट इलेक्शन से भरा जाता है अगर आपको लोग सबाखे डूरेशन दोस्तों वह पांच साल की होती है पांच साल में लोग सबाखने आते हैं तो अगर बंदा जो को तिन साथ तिन साल पीरेड बचे का उतने ही समय के लिए उस सीट के लिए कंटेस्ट कर रहा होगा कि अगला कोई देखें दोस्तों लोग सभा का अगर मैं आपको बता ही दिये अच्छानल इमर्जनल स्वाह में लोग सभा की दूरेशन है उसको हम बढ़ा सकते हैं कितने समय के लिए एक वारी में एक साल कर दिए उसको इतनी बार रहें उसको इंक्रीज करते रहेंगे अगल लोग सभा की उसको एक साल के लिए बढ़ा दिया और इमर्जनसी एक ही महीने बाद खता होगी तो पूरे साल बर चलेगा नहीं छह महीने के लिए चीज को सभा कर दिया जाएगा और फिर से इलेक्शन को करवाने की प्रक्रिया शुरू कर दियाएगी अगर मेंबर्स अप सब्सक्राइब टू और एफ्रमेशन बिफूर दपर सब्सक्राइब एलेक्शन कमिशन के सामने तो उनको अपनी ओथ है उनको लेनी पड़ेगी और उस ओथ मों क्या क्या चीजे करेंगे देखिए दोस्तों एक तो यह कहेंगे कि अपने देश की सच्ची आस्था और में तीस साल होती है उसको आप हाँ पर देख सकते हैं कि हाँ प्रधानमंद्री तक बन सकते राश्परी तक बन सकते हैं आपको एक्जाम क्लियर करने के लिए नेता बने के लिए क्वालिफिकेशन कोई भी नहीं चाहिए कि अगर बात करूं प्रिसाइडिंग पार्लियामेंट की ज्यांदेगा प्रिसाइडिंग अफिसर नोग सब्वा क्यों नोग सब्वाक की रहते हैं जर रहते हैं जब दक लोग सबार रहते हैं तब दक लोग सवार है तब स्पीकर होँ रहते हैं कि के दियान रखेगा अग्युक्न थे उस्फ मेटार सब्सक्राम विर जब के सब्सक्राइब देए इतम आद पर एक क्यों कर लोक सभा यां कि टो यह तो पर तब होंता है ची करोटम का सभी कर दोस्तों क्या है दोस्तों बीगर प्रोटम एइसा परसन है जब नई-शुन कर दिया जाता है और वह dialogue अपर राश्पती अपने हिसाब से असाइंड कर देता है तो सिनिएर पेकर कोई जो है बनता है उसके बाद दोस्तों करना बात करेंगे वो तुनी डूटी को करेंगे दोस्तों हमारा अगरा पॉइंट आता है अब आप इसका फिफ्टी सेकंड नहीं भूल सकते हैं अब आप ने इक्जाम के लिए बता जिया समझाने के लिए क्या है अगर आप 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 देश के अंद्र आप देख रहे होंगे इलेक्शन कोई जीचता है उसके पार्टी की सरकार किसी और की बन जाती है अब आप एक नाप शिंदे जी को देख रहे होंगे एक नाप शिंदे जी जो थी है एक्ट्वली में शिवसेना के थे अब यह देखेजिए तो आज के समय में ऐसा चल रहे तो इस पर इतने रोक तोक लगा चुके हैं जिस समय बिल्कुल नहीं लगा तो समय क्या होता था दोस्तों कोई भी एक्ति किसी पार्टी से एलक्षन जीत कर आता है वहां पर चुनते सबस्क्राइब जला गए तो आपको अपने फेंड पे ही छोड़ा गया इसलिए क्या इंटी डिफेक्शन्ला एंटी डिफेक्शनल लाया गया तो यहां अगर कोई इस केस में दूस्तों पार्टी की विषार धार हमें 70 बंदे चोड़ना चाह रहे हैं तो हो सकता पार्टी जो से कराना चाहरा उस्में कोई प्राब्लम के अगर ऐक तिहाइ सता रही जाएगे तो डिया गया गया अगर जिए तोड़ के ले जाते बीजेपी के अंदर तोड़ देते इस लिए इसलिए इसलिए अपनी सरकार बना दी आप एक्जाम के लिए रखेंगे दोस्तों इस चीज़ को दसमें जोड़ दिया गया इन दोनों चीज़ को आप बिलकुल भी नहीं भूल सकते आप एक नएक शिफ्ट में इसका सवाल अब अश्चा देखने को मिलेगा एंटी डिएक्शन लोग बिल्कुल याज रखिएगा दोस्तों यह आपकी बिल है यह लोग्स वह और राजे सवा दोनों पास करेंगी तब वो चीज़ हमारी प्रेसिदेंट के ले जाएगी पर इसकाब आटक सकती है पहला किस्क्राव फासिश दबल बट अधर हो रिजेक्ट दबल मांदो लोगस वाने किसी बिल को पास कर दिया राजे सवाने उसे रिजेक्ट कर दिया अब देखिए लोगस वाने किसी बिल को पास कर दिया कोई एक सब्सक्राइब कर दो लोगस बिल्कुल की बदलाब नहीं करेंगे अब यहां पर दोनों हाउस के आपस में ठन जाएगी दोनों हाउस आपस में आ जाएंगे अब फाइट तो किस की स्वाल्यूसन नहीं है इस केस में क्या करते हैं आर्टिकल एक सो आर्ट के तहट यह सिस्टम मना जाता है कि प्रेसिडेंट जो होते हो जोई सेशन और्गना हैं कि लोगसवाह की च्टेंथ ज़्यादा है राचे सब्सक्राइब करते हैं कि लोगसवाह कि दिए को चाहते हैं और हो जाती है यह आपको हर दूसरे कर देखने को मिल सकता है अगर अगर कॉछिछन इन्हीं के सब्सक्राइए करेंगे लोगशन के स्पीकर में सब्सक्राइब करेंगे उसकतें लिव लीपन अगी है इसंते में उतलें मैं को मिलता है याद रखेंगे करें थे तो हो गया ।ॉ हो अगला कोश्क जो है मिलीमा नमबर संख्या होती है जो चाहिए होती है कि स्फीकाम को करने के कि क्रिक्ट का मैच खेलना होता है अगर इसके करन मैच शुरू हो सकते हैं उसके मैच पॉसिबल ही नहीं है तो वैसे ही लोगसभा ये राजने सब्सक्राइब की मीटिंग चलाने के लिए कि मिनिमाम नमबर आप परसंद चाहिए हो जाएगा वैसे इराजी सब्सक्राइब क्या हो जाएगा 25 मेंबर्स वह जाएगा तब हापे सचन शुरू हो सकता आइसका आज रखेगा लिखी देते हैं कि दोस्तों सब्सक्राइब आती बात लेंडग सेशन की लेंडग सेशन नहीं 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 आप आएंगे तो यह सबी चीज़ आपके सामने नोट के फर्म में लिखी हुई है आप चाहां जो इसको पॉस करके देख सकते हैं नहीं तो इसकी पीडियाफ आपको टेलीग्राम ग में फैसे क्शान रखना के लिए कंसेप लिए चाहता है इंकम टेक्सटे करते हैं अउस देख लोन लेती हैente वर्ड बैंक से कही लोन ले लिए हमको पैसे क्या वैस्ट रखता है तो लोन हो गया और देश की इंकम हो गई यह सारी चीज़ जो हो गए यहां पर देश की वह हमारे इंकम का सोर्स बनती है अब में बात करूं इसका खर्चा कहा होता है तो देश जो बज़र प्रपोस करती ह अगर वह सब मुने हम फिकिशन स्थसे और मुमारे लिए इसके पैसा निकालना है यह उसके लिए प्रेन की अप्रॉबल लेगेगी बॉट करते है कि सकते हैं एक पो किसे बढ़ो किीज़ को एक कि बैठके नहीं लेगा अग्ला क्यार्व को सरकार सरकार है को सब्सक्राइब पर Papain खृश्ण के देखते हैं वो सारे तो पैसे होते है इगजीक्ति रीक देखते हैं इसके सरकार के पास आएगा तो ऐसे पैसे होते है वह पब्लिक काउंट पूंट इंडिया के पास रहते हैं वह सारी जो पैसे होते हैं इसके हैं जेखते हैं ध्यान दिएड़ेगा अगला हमारे पंप इंडिया है 16 पंटिसए आफ इंडिया नाम से आवरे इसमें यहाद रखाऊ यह यह तो इमर्जेंसी आता है उसमें पैसा निकालते हैं अब ध्यान दिए इसमें पैसा आएगा इंडिया से ही पैसा निकाल के पैसा करेंगे जब दिए वह इमानलों के आपदा आ गई ऐसी आपदाओं को टेकल करने के रहे क्रेंगे पैसे को पहले खर्च कर देंगे अब बाद में इसमें भी बोटिंग किया जाता है कि पैसे को थाई चली के खर्च किया गया है और नहीं किया गया है दोस्तों वह ऐसा एक्सपेंडिचर जो करना ही करना है इसके लिए आप अंदर बोलेंगे या फिर आप या फिर आप किसी भी धर्म के भूमने जाना है अब मालों यहां जाना जाना है तो घर वाले पर पर्मिशन दे देते हैं यहां पर पर रूसेटेश को दोस्तों चार्ज अपर क्या है राष्टपाती को सब्रीम कोर्ड कर देना तो ऐसी तभी चीज़े जो है यहां पर देश का सरकार क्क्रचा है उन एक्सपेंडिजर को हम चार्ज एक्जाम के लिए दोस्तों आ रहा है मनी बिल मनी बिल का धियान रिखेंगा मनी बिल आपका क्या है जो आपका स्पेशली आर्टिकल 110 वन के जो को नहीं जा सकते हैं तो आपको प्यांगे आपको पैसे रिलेक्टिट चीजें होंगी वह सब्सक्राइब को चेंज करना ऐसी चेंज होगा विए तोכम जाइफिता करेंगे वह सारी की जीदी हमारी हमारी मनी बिल में में होगी और इस चीज के अंदर हमारा कि यूंकि इसको लोगसवा पास कर देगी हम यह नहीं करेंगे दोपास कर देए क्वाқ कि यहाद रखेगा अगर मनीविल लोगसेखा में यह सवाल उठा देती है कि two अपने सरकार नहीं दिखा पाने लोग सबाइं मतलब यह है कि यहां पर हाउस की तरह है तो बनी बिल का पास होना बहुत ज्यादा ज़्यादा ज़रूरी है में भरत्ता में पैसा खर्चा बढ़ेंगा द्यांद इसका में उद्देश क्या था प्यासा करना है नहीं इसका इक्जांपल यह लिए आपको शादी करने आपको खर्चा अब खर्चा होगा गर्चा होगा सजावर का खर्चा होगा डेकोरेशन पूरा लाइटिंग अगरा का खर्चा होगा यह सारी तो हो रहा है पर क्या आपका में उद्देशे वहां पर खर्चा करना है नहीं में उद्देशे क्या है दो सोल्स को मिलाना है दो सोल्स को जहां मिलाने का में उद्देशे होगा वहा दोस्ता हमारा टॉपिक जो है वह हमारा इमर्जन्सी को भी साथ देखते चलते हैं अब ध्यान दीजिए कोन सी कीज कब लगाई जाती है जब आपको थ्रेट होगा आपको कंट्री की सिक्ट्रा आ गया उसके समय अगरेशन हो गया और आम्ड रिबैलियन हो गया वहां देश की सिक्ट्रा आपको अगरेशन आता है यहां पर बहुत जारा गुरिया चल रही है मतलब क्या अंदर ऐसा विद्रू हो आप यहां पर चलेगा धरना दे रहे हैं धरने नहीं लगेगा आप धरने के साथा गोली बंदू लेकर पहुत जाते तो ऐसे आप देखेंगे उपी के अंदर करनाटका एसे स्टेट के अंदर का इसा कहा गया है कि फिलिए हो गया तरीके से मेंटेंड नहीं हो रहे हैं वहां लोग कोई दंगे भड़क गया ऐसी सिस्टम आपके तो हमारे देश को लगाया सकता है फाइनेंशल इमर्जंसी हमारे कि अपर देख सकते के 1975 के जो जिप नर्यान वाला है इसी साथ अपना चाइन वाला बौर भी था कि इंडिया दौरइब दो फ्रेंट करें चाइन वाला प्रॉब्लम सब्रहे थी इक शर्षा शर्ति के वाले बादेश वारे मारे बात करता है बादेश होगई थिस फससे तर का इस को हटा दिना चाहिए हापर हमरेंश के सख्ण्य सब्सक्राइब सब्सक्राइब बोड़ने के अंदर निकल के आई थी उन्हों ने कहा कि एक खतरा है और इंट डिस्टरमेंट को अपनी बात को रख रहे तब कोई दिक्कत नहीं पर अगर उस यहां पर इमर्जंसी को लगा सकते हैं कि दोस्ता करा बात और इंडियान इलेक्ट्रोरल सिस्टम की यहां पर पुराना वाला मैप है इसको दूसरे मैप्स कंदर मैंने क्लियर कर रखा है इस चीज़ को धियान दीजिए का दोस्तों यह पुराना वाला मैपस डेटा को भी देख लीचेगा आटीप यहां अपिशी के हिसाब से आपने कि नाई होती यह क्लूरारीटी के हिसाब से आप से होती है अपने पास चार बनते हैं वाली वी टी ओल्डी एक मौनमाला मिलते हैं 30% λीक होंद बिलते हैं 20परेंट किको मिलते हैं 40 परचेंट वियूंद फिस्ट इसकेस के इतर किसी सिंट खयर है और सबसे ज्यादा वोट किसके पास है सी के पास है तो इसके सिस्टम किस त्रीके की है इसको हमने क्लासिस का रखा आप चाहें तुहां पर जाके देख सकते हैं यह सबसे इंपोर्टेंट आर्टिकल को आप नहीं भूल सकते हैं आप लोग याद करना शुरू करते हैं अग्जाम की तैयारी में तो एक से लेके पचास साथ सत्तर अची तक याद कर लेते हैं उसके अंदर गिने चुने आर्टिकल से इंपोर्टेंट है और उसका अस्त्री का क्या याद करें आपको सीरियल और में एक सरे कर आगे याद नहीं करना तो मत करिए जब यह सारे हो जाए उसके बाद आपको एक्ट्रा जितना पढ़ना पढ़ना पढ़िए इसको आप एक्जाम के प्रेपरेशन के साब से नहीं भूल सकते हैं तो आटिकल 324 लेक्ते हैं यह प्रोवाइड करता है सिंगल अट्रमास इलेक्शन कमिशन के लिए और कई बार एक्जाम में आता है कि एक वोच्वड़ा होगा यह कुन से आर्टिकल में है इस तरीके से कोशन घुमाफिरा के पूश्टा है मुद्दे की बात यह है कि आर्टिकल 324 करता है कि हमारे दे असेंब्ली और कॉंसिल से उनका इलेक्शन भी एलेक्शन कमिश्र अप इंडिया ही देखता है स्टेट नहीं देखता है स्टेट क्या देखता है पंचाई के आर्टिकल 325 के अंदर कहीं गई है अगर थवाल इलेक्शन से आएगा तो बहुत ही ज्यादा हाई प्रोबैबिलिटी है कि कोशन आपके तो आर्टिकल 324 का होगा और या आपका क्या है दोस्तों उनिवर्सल एडल्स सफ्रेज है उनिवर्सल सफ्रेज का मैंना को शुरुवात की अग्लास में समझाई दिया बोब अगे से समझ लीजिए इसक अंदर सीम्पल सी बात यह है कि हर वैक्ति को यहां पर भेद भाव नहीं किया जाएगा इस इसके कास्ट के हिसाब से इसका से इसका से रहिए नहीं करने के लिए तो आपको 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 निवर्स आदर सफ्रेज देता है ये कि इससमें इसमें क्या रखेंगे कि हमाद सवाल यह हाता है कितने साल ग्राइन ध्यान दीडेगा हुँँ होती है उसका इसका ऐसाल उसका बना ऊसाट साल के इस Off मैंने खत्म होगा इयर muffin मैं मालो कोई बना है ज्री गारा सकता है और कोई बन्दा मान दो 62 साल में बना तो उसका 60 साल और सब्सक्राइब के लिए नहीं कार सकें एलेक्शन कमिशनर को अगर आए इनको हम वापिस से अपॉइंट कर सकते हैं यह उन्हें से एक लवल नीजे के पोस्ट होता है भले इनकी बराबर होती है और हो सकते हैं किया नियुक्त करते हैं कि यह दोनों में आप देख लिएगा यह पॉइंट आपको कई पूछ देता है कि इनकी आपॉइंट मेंट किसकी द्वारा की जाती है राश्पती द्वारां की होती है इनकी भी कि दोस्तों हमारा अगला टॉपिक जो आता है देखे ध्यान रखे का इसके अंदर बहुत डिटेल में चीजों को लेके नहीं जा रहे हैं एक्जाम और यहां पर शुरुआतना पूरा पूरा टार्गेट ही है कि एक्जाम के अंदर हमारा पॉलिटी दोस्तो तो ना चूटे दो बस्ताम उसी उद्देश के साथ चीजों को लेकि आगे बढ़ रहे हैं यहां हमारा उद्देश बिल्पूल भी यह नहीं है कि मैं आपको पूरे क्वालिटी के साथ चीजों को डिटेल में समझने में इसा नहीं कि आपको है बीस की जागा चारी टॉप इक से इंपोर्टेंट ने एक एक चीज को लेकि गया हूं तो इसका हमारा में प्रस्पेक्टिव यही है कि हमारा एक भी कोश्टन एक्जाम में ना चूटे करने के योग बन चुकि होंगे बशरते आपने इसके साथ प्रीएस चेर की प्रेक्टिस अवर्श करी हो दो प्र लोकल सेल्फ गवर्मेंट के रूफ में दिखा गया है नाम से तोड़ी है रूरल मतलब क्या होगा आपको आपके स्थानी आपके आसपास का च्छेतर यानि आपके द्वारा चुनी हुई और गवर्मेंट यानि उसके बार डिसीजर मेंगिंग की पावर हो यानि ऐसी सरका जिसको आपने चुना है वही आपके पंचायत है अब ध्यान जीजेगा दोस्तों में सबसे इंपोडेंट नीट आते कि पंचायत बनाने के आधिशक्ता क्यों पड़ी देखिया हमारे देशके ने तो गवर्मेंट चल रही है वह हमारे बास एक बिल्कुल सेंटर लेवल प प्रदेश के अंदर जाके फिले घर के पास बात को सुनी जाएगी वह जरूरी के छेदर में हम दिशार है अब नहीं जाएंगी अब वहां तो अगर नहीं जाएंगी तो इस्टेली आपनी बात रखेंगी अब आ बनाले का सिस्टम खराब हो गया है और अगर मालों किसम आ कर दोस्तों में ऐसे के लिए नहीं पड़ेगी जो बिलीकुल वहीं के द्वारा हो अब माणा चोटा भी में रहता है चीश मिनिस्टर पन्चायत को अध्यास बन जाता है पिरफ में तो उसको भी प्राव्लम्स पिल्बोब्ल्यों को उसको प्रावलं होगा अगर पाण यह रखा besten यह रखा इन का इन रिच्ते हो संत्राइब स्क्राम फोर से फिर लगмотр कर सकें कि उसको इतनी प्रावबर भीजट तो इस फिरीलiko सब्सक्राइब कर दिया अब इस बड़े स्टेट में बहुत सारे डिस्टिक होंगे मैंने बड़े रिंगल से दिखाया अब यह चोड़े डिस्टिक है इसके आज जला परिशयत होगी इससे हम फोड़ा नीचे आएंगे तो हमारे ब्लॉक्स में रहेगी और उसके नीचे सब्सक्राइब के लिए मोधी जी तक बात पहुंचा सकता है तो हमने चेन बना दी पहुंचने की मानलो पहले आपको इस जगह से इस जगह तक जाएंगे इसी तरीके का सिस्टम रखा गया पंचायत के अंदर की लोगों के डिरेक्ट यहां पर लिंक हो जाए एक्जाम से रिलेटड आपके पास कुछ कमीटी इस पहुंच लेगा कि यह कमीटी किस चीज करें इसमें सब्सक्राइब कॉन सी कमीटी है यह कमीटी यह कमी यह चारो कमीटी के लिए बिल्कुल भी नहीं भूल सकते हैं यह चारो कमीटी के नाव आपको याद होने चाहिए उसके बार आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता देता हूं कि एड़ जो किया गया गया था यह है जो हमारे पार्ट नाइन के अंदर है और शेडियूल इलावन में पंचाया के वार में डिटेल्स दे रखी है पार शेडियूल सब्सक्राइब यह तीन चीज का नाम नहीं भूल सकते हो उसके साथ सब्सक्राइब कर लोगा पंचाया के काफी सारे कोशन इकडाम के बन जाएंगे अर्वन लोकल गवर्मेंट जैसे आपकी मुनसीबैलिटी सब होती है इनके अबारे में देखी हमारा ओतक हताम हुआ था है पीस से लेके जड़ जी तक यहां smaller urban area, urban area पर हो चोटा है वहां का मुनिसपल, council होता है तो, transitional area मतलब क्या? यहां पर रूर्स अर्वन की तरफ बन रहा है वहां पर हमारा यहां पर नगर पंचायत होगा दूसरे, चेक कर लिजएगा वहां नगर पंचायत होगा और जो हमारा केंटेनमेंट बोर्ड होता हुआ हमारा जैसे डली कैंटी सब की च्छेत्र होगे च्छाबनी होती है यहां पर यूजरी आर्मी आप पोर्सिस की लोग रहते हैं तो ट्रांजिशनल एरिया का आप नगर पंचायत यहां कर लिदेगा अधर इंडस्ट्रियल एरिया तो आप इंडस्ट्रियल कांसिल रहे सब का जमशेथपूर टाइप की छेत्र हैं आपको मैं लिखी देता हूं कि लगर कि इसको देख लीजिए कि अंदर हमें अर्वन लोकल गवर्मेंट को लिख रखा इसके अठारा सब्जेक्ट्स है और जिसको याद रखना है पार्ट की बात करेंगे तो नाइन एक के अंदर आ जाए हुए वह हमारा नाईल में था यह में अब हमारे पार्ट नाइन यह आप पार्ट नाइन याद रखेंगे एक जानकारी के लिए बहुत रहा इंकॉटे अ जिसमें जुस्वली ट्राइब से लोग रहते हैं उनको और अटॉनमी चाहिए ज्यान दीजिए आपने देखा होगा ट्रिपल र मुवी करके उसके अपने देखा था कि उनका एक गॉन्ट ट्राइब होता है जिसके अंदर देखते हैं कि वह अलग तरीक से अपने लाइफस् अब इतनी लिंक नहीं है उनको आप अपने रुट्रेशन ठोपेंगे तो उसके हिसाब से काम नहीं करता हैं इनका अलग है अब इनके अंदर अपने लिगश्यां नहीं चला सकते हैं तो ऐसे चेट्र जो यूज्वली ट्राइबल एरिया का है बैकवर्ड एरिया है ऐसे कि अपने नियम को इनके ओपर लागू नहीं कर सकते हैं कि अब ध्यां रखना रखना सेट्र होता है इसका ज्याधा कंट्रोल रहता है करती है अब यहां ध्यांदियों दोस्तों हुआ क्या कि जैसे शड्यूल एरिया इनको हमें अपनी गवर्मेंट देनी थी अब जो हमारी जूरल लोकल गवर्मेंट थी वह हमने नॉर्मल गाउंगा शहर के लिए बना दी इसके लिए पेसा एक लाए अब पेसा जो था हमार जो हमारा पंचायत था सिमिदर के हिसाब हमने यहां पे लाया और यहां पंचायत एक्स्टेंशन था है यह हमारा इसका कंसेप्ट है इसका आप 1996 याद रखेगा और इसके अंदर आप भ्यांदिये क्या होगा है फिफ्ट शेडूल एरिया जो ने उस दीक अंदर पेसा एक उसको ब्लीकुल रूट लेवल तक पहुंचाना और उसको आनके कल्चर को भी प्रोटैक्ट किया जाए धिया इलकी कल्चर में क्या जीस नहीं हो यहीं लोग समझ कते हैं जैसा मानलो कि हमारे कल्चर में जिस चरीके से चीज़ें और दूसरे बंद के कल्च्छे में काफी है दली बेठा हुआ बंदा जो नौर्थी इसका कोई रखती है उसका यहां पर छोटे से गाउं का छोटा सा कल्चर क्या है वहां पर डली के बंदा बैट कर सकता नहीं समझ सकता है उसके हिसाब सो यहां कि अच्छा भी करें मालो उसने आप पुले बनाया और वहां कि नदी म अगेंस जासके चाले का में खुदी ने अपने इसात वह पालों को सब्सक्राइब सब्सक्राइब अगया की काम दिया अगया अब दूस्तों हमारा अगला राता है शड़ी मिल्गेगा इसे हैं आपनी बिल्कुल ही कट अब बिल्कुल है जो वीड नॉर्मल बंदों के लिए आप दिखेंगे नार्कोटिस वाले चापा मार देंगे उसके ओपर आप नहीं देखेंगे गाउं के अंदर जैसे होते हैं उनके अदर धड़ले से चलता है उगाते हैं वीड फूखते हैं अब उनके लिए गांजा फूखना कोई बड़ सिस्टम यह लिए था हमने देखा है जैसे लोग अप्रसरी में जोड़ना की कोशिश करें गे बड़ में जोड़के इंगे रिश्टिक्शार्स लगा के नहीं शार्व कर एल्पकर है सब्सक्राइब कर सकते उसी हिसाब से जो हमारे लॉस है इनके वर हम रही लगा सकते इनके लिए दिस्टेक काउंस बनाया जाते हैं जो इनके लिए लेते हैं इनके लोग बनाते हैं दोस्तों ध्यान दीजएगा यहां पर बनाए गए इन लोग बनाती है उसको गवर्नर का इस्टिक आविशक्ता होती है और एक्ट अपार्डिया में जोता है नहीं लगता है नहीं को समझाई दिया था सब्सक्राइब करते हैं करते हैं करते हैं इसके अंदर हमारा क्या है कि लोकल गवर्मेंट का ज्यादा दे रखी है यहां सब्सक्राइब सब्सक्राइब देखते हैं कि अगला टॉपिक जो है वह मारे दो मिनिट का ब्रेक लेते हैं मां पानी वगएरा पी लेता हूं कि दोस्तों क्लास को आगे बढ़ाते हैं हमारा अगला टॉपिक है वह हमारा एडवेंट प्यूरॉपियंस अब आप कहेंगा भईया हमारी अभी तक जो हम चीज को पढ़ रहे थे अबने क्या कर आप प्वालिटी का कॉंस्टिट्यूशनल बेस्ट एक बेसिक अंडरस्टेंग ली कॉंस्टिट्यूशन किसे किस तरीके के नियम दे रखे हैं अब हमें यहां पर अपना अगला टॉपिक जो लेकर जाना हूं हमारा कॉंस्टिटुशनल डफलमेंट का है कि हमारा कोंस्टिटुशन किस तरीके से डवलाप हुआ है उसकी क्या-क्रॉचस रही अब कॉंस्टिटुशनल डवलपमेंट में अगर मैं आपको अचानक क्या साथ मारे चीजा दूफ है थो आपकर अंग्रेज आजाये तो आपकों क्यों पड़ी कैसे आए जिसके आपको फोरी सवाज़त में और आसानी होगी अपको के डिसीजन स्माझ है एंगे क्या सोच क्या डिसीजन दिया तो आपको इसमों कंस्ट्रीशन डेवलप्मेंट का दरिक बेसिक अंडरस्टेंडिंग मिलने लगे कि कि देखे दोस्तों यूरोपियंस रिडिया में आये थे उनका में परफस्तिया था खोलनाइजेशन था ग्लोबलाइजेशन था और इसके साथ बहुत इंपॉर्टेंट बात थी तो आप इस मैप से समझेंगे देखें यह हमारा यूरोप है अब यूरोप के लोगों का क्या था आपको पता है कि इनके अंदर यह बात्तों फंड़ अनगर्मी चाहिए और गर्मी किस चीज से मिलती है मसालों से मीट से मिल सकती है अब इhaं त्यान जीजेगा इन लोगो को मीट जो άव कर दिख करते थे उसको प्रिजर्ब करने के लिए मसाल की नीद मासाला अपने अपने गरम होता है आव शकता थी अब नो अब लूगा पहले कहां से आता था उपना इस से लो इंडिया से या फिर हमारा इंडोनेशिया था या निया समझ लिए पूर रिजन आ यहां पर अथी प्रोड़क्टिविटिविटी इस रूट से लोग मसाला ले ले लेते थे अभी हाँ एक प्रॉब्लम क्या हुए दोस्तों तो यहां पर हमारा टरकी है तो और तो मैं मसाले के बहुत जादा नीड है किसा महलब इंडिया के अंदर आप देखेंगे इंडिया में आपको मसाले की मुझे आपको इसली आवेलेवल नहीं होती है उसका दाम बहुत जाब है पेट्रॉल अब पेट्रॉल हम यहां से उठाते है कहां हमारे साओधी आरफाल इस इस लेकर है इस दूर से आया जा रहा है वहीं पेट्रॉल की मिलेगे आपको कर नहीं आती है इन लोगों के लिए मसाल हो जथा उच्टा उने से कम नहीं था इसको मसाला यहां से चाहिए था यह लूट निकले कि एम होके मिलाटे अन्हों करा ही एलना का इंडिया का जो गए इंडिया खारए निकल गई अब यहांसे यहां से यहां से जिसक和फ प्क्ंट इंडिया पहुंच गई उनका रूट का कहने का मतलब क्या था कि इनको यहां से यहां जो आये थे उसकी में प्रोप्रेटरीव सही नहीं है तो कि यहां भारत की पता भी नहीं कि अब अबको किसमे करी जहां पर पूरी तरीके से गलत है यहां पर किकी आफ्स किसी प्रेंग्लिश यहां पर रहे हैं अब इन तीनों को हरा के फाइनली जो बच जाता है बड़े लेवल को बिटिशर बच जाते हैं पुर्टगाली को काफी कम समय पर रिस्ट्रिक्ट कर दिया फ्रेंच भी बहुत छोटे जगावे रिस्ट्रिक्ट ना चोड़ करना शुरू कर दिया था अब ध्यान दीजिएगा दोस्तों आपको यह समझा लिए कि इस समय तक अपना अंग्रेज आ चुके थे अंग्रेज अ सब्सक्राइब में आए है और जो बावार है वो 1526 में आए है तो हमारे पुर्टकार यानि यानि इंडिया में मुगल सा पहले आए है कई बंदे हां पर अन्फीज हो जाते हैं कि हमारा जो है मौडन हिस्ट्री है कहां जशुरू है ध्यान दीजिएगा मौडन हिस्ट्री क व्हूotros मुगल से लुख्यों सब्सक्राइब मनें और अब जुआइब मुगलन धिया अघ्य प्रास लिए उसके बार यूरोप के अपना बेस बना लिए बांबर में बेस बना लिए मदरास में बना लिए बंगाल में बिसक्राइब शुडू करते हैं बना लिए लिए इसमा ब्रिटिश को बहुत इंपोर्टन इवें शुडू सब्सक्राइब बहुत सब्सक्राइब अब बहुत सब्सक्राइब करके अगर चाहें तो क्लास में देख सकते हैं यह बहुत इंपोर्टन परसंता हमारी हिस्ट्री का इसलिए इंपोर्टन परसंता पर यह वह पहला परसंता जिसकी जब यहां वे से कारण यहीं वह व्यक्ति था जिसकी हार से पावर जो था इंडिया में वह मुगल से लेके बिटिश में ट्रांस्मिट हुई इससे पहले तक बिटिश जितने थे दोस्तों वह सारे सारे बिटिशर कहां थे अंदर अंदर आने की कुईश करेंगे हडा के लैंड को कर दी कर दी कर दी इसमें चीज को देखे खिराज को बुरा लगा अच्छा नहीं हो रहा है इसके उपर कांवी जाना कॉंट्रोवर्सी भी है पर इसमें हुआ यह था कि 146 ब्रिटिशर को अरेस्ट कर लिया गया और उसमें तरह मां तरह 23 बचे बहां कि सारे व्यक्ति मर गए इसमें विल्यम हॉल्वेल जो अलाई से उन्होंने कहानी के रूप में दिखाया कर दिया कर दिया सिराजुद दौला को और यहां ध्यान दिजेगा शिराजुद दौला है रौवर्ड कलाव में मीर जाफरे घ्यान दिखाया कभी भी रावन को हराने के लिए विवीशन की आवशक्ता पड़ती है और रामदी खुद भी बहुत पावर्फुल के मगर यह एक तरीका हमारा टोन रहता है उसमें ब मार दिया और यह जो है बहुत हमारा युद्ध है इसको बैटल आफ प्लासी नाम से जानते हैं यह रौवर्ड क्लाइव और सिराजु दौला के बीच में इसका डेड़ हमारा तीस तुन सतरों संतावन था आपका काम बन जाएगा कि बहुत ही छोटा यह हुआ था मातरे घ मुहनलाल और मीर में अपना लाइफ से लड़े थे मीर जाफर ने चीट किया था और अलाइंस के साथ इससे यह हुआ अगला नवाब घुषित कर दिया गया विद्धाफर संतावन तक नवाब रह यहां पर बंगाल के और यह नवाब पुचले के टाइप के नवाब थी इनके पावर्स नहीं थी जितनी इनको उमीद होगी कि इनको बने तो मिलेगा नहीं तो इन्होंने मतलब ने तरीके से क रासिम को मना दिया गया सब्सक्राइब हो इन्होंने समझ लिए लिए और अब लिए और चाहिए और यहां कि यह बहुत करी रहुंग होगा यह व्हारे इंडिया करी शिराजू दॉला होगे उसका मेरे मिल्के मिटिंग करी इसको आप ठीक कर लिजीका तो सुझाव। करेंगे और यहां वैस को भगा देंगे और इस चीज़ को ब्रिटिश को भगा देंगे और इस चीज़ के लिए इसको ब्रेटर मुन्रों को और उन्हों ने क्या करा इसको हराने के बाद करने के परमिशन मिल गई और यह तो ध्यान कीज़ों को फोड़ी फास्वर्वेड मूड में कर रहे हैं अगर आपको अवास तेज लग रही है अपनी स्पीड कम करके देख लीजेगा तो मैं उम्मीद करता हम कुछ फोड़ी फोड़ी चीज़ समझ आने रगेंगी आगे वड़ते हैं दोस्तों सब्सक्राइब कर देखते हैं यह जो समय सब्सक्राइब बंगाल की रूट कहते हैं ध्यान दीजिए बंगाल बहुत संपन राजे था पैसे की कमिनीटी पैसा ब वाज़य बंगाल था उसको लूट लूट के लूट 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 को लूट बहुत भयंकर रूप से बंगाल के अदर एसे ए ऐसी शित्र आगए कि फहमाहीन आ गया गृँई घरीबी आ गया ऐसा पर दो टक्स लेंदे थे और इस दो टेक्स के बाद लेखा गया कि इस रि वाली बार क्या हुआ बंगाल रूट रहे हैं विश्व में बात ख़बार में बंगाल को लूटा जा रहे हैं बंगाल में गरीब यह गई यह लोग भयंका रूप से मिन्स करप्शन वगेरा कर रहे हैं इसके बार इस्ट इंडिया कंपनी जो आप अपर ब्रिटिश प्रेजे कर रहे हैं ट्रेड के नाम से आई थी अपना मोनोपॉली लेके अब उस कंपनी ने क्या कर रहा यहां पर अपने बिटिश पाल्डिगामेंट से जाके लोन मांग लिए एक मिलियन पाउंड का अब यह समस्दों यह किसी कंपनी ने एक खेत्र को जीता उससे इतना ज्यादा का लोन मांग रहे हैं मतलब समझ आ गया और वहने दूर करने के क्या करा कौने बेठाब इस पर निदिस्टिक करेक्टर का एक पोस्ट बनाया और इसी पॉइंट से धानल ने भारत की शुरुवात होती है कि एक इंपोर्टेंट वाइंट ये है एक्जाम में कई पूछ था इंडिया को इंपीचिक कर दिया था बाद में इसको आपको प्रेशीजेंट का इंडिया में आज ते किसी का इंपीच्मेंट नहीं हुआ प्रसीडन के रुख में पर गवर्णर जनरल का हुआ तो हमारे कॉंसे वारर हेस्टिंग थे भी जाल थे अप्रसी जाए तक यहां कंपनी रूल मतलब किया उनका अधिपत्य वाला जगह हो जाएगा कि आगे देखे दोस्तों सब्सक्राइब करेंगे आते हैं सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब वह पढ़के बताता चलोंगे इसके अंदर मैं सम्झाने का क्या ही सब्सक्राइब को एक्ट आया अग्वार्ण पूरी सिच्वेशन को नहीं समझेखे प्रेस्पेक्टिव से एक्ट का इंपोर्टेंट पॉइंट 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 इग्जाम के जरूरी है उनको मैं इंदर आएंगे अंदर आना होगा गवर्नर जनरल इसके इंक्रीज कर दी गई जिसके इंक्रीज कर दी गई जिसके कर दिया अगर आज माननों कई बंदे हैं जो गवर्मेंट जोब मालों आजाते हैं कोई बंदा मानों आप एकसाइड इंस्पेक्टर मताइब अपकि अपक्रचा नहीं जलेगा आप लोग कर दे तो आपना फूदा यसा लगे आगा पैसा इना अलग से प्रसा कमानी इनको एलिमिस्ट्रिटिव डिसीजन जो हमारे होते है यह अगला पॉइंट देखेंट इस्टेशन करने के बाद रखी और रहे जिस्टिस थे लॉर है चाकर आपनी पावर समस्यूस करना शुरू करा इस तरी के से क्योंकि लॉड एलिजा एक प्रेंट बन गये थे तो सब्सक्राइब करना है यहां चाल इसको पूरा करने के लिए अगला इसको इंडिया करना है इसको एक पॉइंट यह समझेंग लीजिए कि बोर्र ऑप कंड्रोलर रिजोर जो जो जह ते वह च्हें मंबर के अवश्कु आपॉइंट कर जिया कर दिया कैश्व को सब्सक्राइब कर दिया गया था और ट्रेट कर दिया गया था सबसे पहरा पॉइंट इघ्टाइए क्या रहता रखेंगे प्रिटिश को इस इंडिया कम्पनी पर आ गया दूसरा चीजुड हम क्या याद रखेंगे जाहिए थी सुप्रियम कोड का स्टैबलेश्मेंट हुआ था तरफ याद रखेंगे और दूसरा एस ते सपरेशन लिया गया गया सब्सक्राइब करना शुरू कर दिया गया इस से एक ही गोशना अब बार बार मैंने याद का रख है चाय और चाइना इन दोनों को आप यहां पर नहीं भूल सकते हैं सिंपल सब्सक्राइब कर दिया गया इसमें बस चाय का ट्रेड और चाइना से बस गया इसके अलावा चीद को समाप्त कर दिया एक लाग रुपया पर इंडिन एजूकेशन के लिए एक लाग रुपय को संक्शन करा गया अब पहली टाइम भरत में प्रिशन मिशनरी आई पहली बार आगमन याद रखना अगला इस से आपको एक्जाम में विल्कुल तरीके से याद रखना है सब्सक्राइब को अगला तो बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट पॉइंट है गवर्णर जनल ऑप इंडिया बनके गवर्णर जनल बंगाल को किया बना रिया कि दोस् है गवर्णनर बंगाल बन गए उसके वाट ट्रांजिशंल में वश्तें इंड्या और इंडिया बने इसंहे कल को हो थैनिом kwn Kolzy of India ऑपने जाए इधिक विल्हार का मॉना पाली तॉन सकते हैं। इंडिया दिया थे जियान दियाएक एंगेटिज सब्सक्राइब कर लिएक लिए गांट सवादा सिम्भर 1949 अमारा हॉंदी जोता और हमारा नेशनल हींडी दिवांट के प्रटीन सेप्टेंबर को भी आज़ थे जिंदी को हमने क्या करा था अफिशल इपक्ट के अंदर आगे की लेंग्वेज के फॉर्म में ध्यान दीजिक अफिशल इसको घोचिर यह तर विया था और एक्वरी उपिशल इफेक्ट मिलाने मां अब हम आते हैं अपने अठारो संतावन में पहला फ्रगल था फेल्ड हुआ आपको पड़ाए बहुड़ सा अजफर हमारी लास्टूलर थे इनको रखंगूल में इंप्रेशन करा गया और ऑफिशली अनॉंस्मेंट करें गाई क्राउन गूली की यहां आपको में बेसिक रहेंगे तो आपकी प्राब्लम ना है अब ध्यान दीकिए अठारो अन्थावन में गवर्रमेंट अप इंडिया एक्ट आया और एक नवंबर अन्थावन में इसको लॉर्ट लेंट कैनिंग जो हमारे थे उन्हें को रीड करा और इसमें हुआ क्या कि कंपनी को कर दिया ग लॉड कनिंग दे ट्रांजिशन पर हां रखना रखना रिखेंगे लिग्म बैंटे की याँ रखेंगे लॉड कर देखने लॉड के लॉड को अथाव्या जैसा इंडिया गया था इंडिया ने जिसकी धाराओं के इसाफ विछारे काम होतें है उन्वी गटारों के अंदर लागू किया गया था अब यहां ध्यांदी जाए एक और इंडियन पॉलिटिक डवलपमेंट में अधारोसो चौरासी इसको डिटेल में पढ़ेंगे कभी अभी हमारा में प्रस्पेक्टिफ क्या है यहां रखना है फाउंडर कौन थे यहां रखेंगे उसके बाद पहला सेशन हुआ भॉंबे में हुआ जिसके प्रेशिए हमारी वो चीज थी और इंडियान को डिवेट करने का मौका में लिया था बजट पर बजट पर वोट नहीं कर सकते अगला कोईट के आफ्रेंट डेट जिट गट रख टु वोट अनवे तक आते हैं इस वक्या होता पाल्टिशन अ बंगाल हो गया था उनिस पाच में के काम के अंदर बंगाल का में प्रस्प्रेक्टिव अगर आप दिखेंगे तो उसका में वीजन ये दिया गया है इं लो सब्सक्राइब जहां हमारा में प्रस्प्रेक्टिव क्या है एक्जाम और इंडियन ऐसा कोई प्वाइंट नहों जो मिस हो जाए उसको एक्षप कर लिया था और लॉंग तम अउजेक्टिव में डॉमिनियन स्टेट की बात रखे गई थी डॉमिनियन स्टेट होता है जिसका तरा में लीच शोटी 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 होती है इसके डिसेजन आप खोद ले सकते हैं पर बड़े डिसीजन होते हैं वह आप जिस चीज को सिंपल सा बोला कि अगर आप उसको साधरन स्टेट में पुले तो अच्छा बात नहीं है उन्हें ने सीज को रिजेक्ट कर दिया और इंडिया ने चीज को एक्सेप नहीं किया उसकी अब नाइटीन फोल्ट टूम एंडिया को दी गई कि इंडिया को बना देंगे स्टाइब वॉर्ड खत्म होगी उसके बाद यहां क्या होगा वस्रीट की मांग रख दिन गी आपके दिमाग में आ रहा हूगा और चल रहे ही ज्यां दीजिए इससेंड विल्ट हे चल रही रही तरीके से बिलकुल बहुत अबने पूरे तदीके से अपना कि हम लोग यहां पर उनकी हेल्प करें जो कि होने वाला तो था नहीं उनकी यहां पर यह उम्मीर कमसा अपना शांत हो जाए जब तक लड़ाई खतम नहीं हो तक अपने डिमांड जाला रूप यह बढ़ाएं उनको यह बोल जा है कि ठीक हम आपको क्या करेंगे को इसमली आ चुकी है हमको डॉमिनियन स्टेट नहीं चाहिए आएसा हमें मीम के फॉर्म में समझ सकते हैं यहां क्या कर रहा है यार क्यों वैसी सिट्विशन बन गई इंडिया वालों के लिए अब ब्रिटिश हमको दे रहे थे इंडिया वाले उतने में संक्तुस्ठ होने वाले नह इस समय में इंडिया वालों को एक बढ़िया उपर्चुनिटी दिखी कि हम अपने आजाइदी के लिए को और मांग उठाएं इन दोनों को रिजेक्ट करने के बाद आट अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कि हमने एक चैबिनेट बनाया जिसका बनाया उन्हीं मे में अब अट्र काम करना तो तेमडरी रूप से आप गवर्मंट कहते हैं और इसना के इसके हिसाब पहली व़ली थी फिसम्बर 24 पहली इंडिया के इंटरिम गवर्मेंट बनाई यहां दीटीका पहले का समय है आपको यह पता है कि इंडिया भले आजाद हमें आजाद कर देना है तो उस समय हमारे देश की आजादी का समय से कि गवर्मेंट किस तरीके से चलेगी उसके बाद किस तरीके से करना उससे फ़ले ट्रांजिशन फेस होता है यह जो फेस का चेंज है पूरी पावर का जो शिफ्ट है वो अचानक से नहीं हुआ इसलिए क्या करा गए इंटरिम गवर्मेंट बनाई गई इं अब थैस रफ शेयर घुल चानक से अच्वारों ट्रांजिशन व Запढ़ यहां यहीं पैज से अपर देख लेते हैं टिव रव्ल के लिवर 24 रव मिनेका ये लाम ए formidable मैंश्टिर वारे जीलग घंए पायनर सोम्ही लियाका टारी पटेल थे हमारे सी राजबंपनारी चाडि थे फूर्ड एन एक्रिकल्चर सब्सक्राइब के आप से कई रखेंग 4 फूर्द अरूमीडर्श में आरे जॉड़ उठी अरुनारी अरुना से पली आप सभी को याद रखेंगे यह हमारे डिश की तरह रखथा थाँ अब दौस्तों अब्धूर श्सक्ता घालों बनावना चाहा करेंesen कुच भिचार मुंधाव यह यादा संकल्प्त है जिसको लेकिए सब्सक्राइब कर दोस्तों आपको बताया था अभी उसके पहली एलेक्शन जो हुई थी पॉस्टन एसको तरा गया था जो इसको तरा गया था नवंबर वने तो 389 मेंबर से अब इसके ग्जाम इस बुश्टन पूसता है तू नाइचे टो मेंबर बिटिस प्रविंस के थे 93 पॉस्टेट्स के थे फोर हमारे हाइच कमशनल का हां साय थे डैली से आय थे हमारे कुर्ग से आया थे अजमेर से आट बुलिट इस तांस से आय थे 15 इसमें वोमें प्रसाद के बाद प्रसाद के बना दिया गया इसका अब देखे हमारी कुछ को सब्सकु array, अब लगे अथК, सब्सक्माधियन को आप क्मिटेटर आपके डॉक्त राजन प्रसाद रहीं इंड्होड पीटर अचां प्रसाद में थेखे हमारी ब्रक्शन अब ठीक必ट सब्सक्राम प्रसाद है स्टेट कमिटी के पंडित जवाहर लाल नहरु है। और डिनसक्मिट्ट की दीदनीर आपके74 हैं ५ सकतवारा पंदेट मुकल। तेर्टान कि मुली करें। के अन्सक्निषन खुआरboysे सब्वाइए हैं। हैं। कभीस सत्तारमई हैं। सब्सक्राइब के लिए सर्दार पटेल है इन सभी के सभी नामों को आप याद कर लीजेगा कम से कम इसके अंदर भी जिसको आपको बिल्कुल कभी नहीं भूल सकते एक आप ड्राफ्टिंग कमीटी का बियारम बेटकर जी का नाम याद रखेगा एक हमारे फ्लैग वाले कमी इन को आप बिल्कुल भी नहीं भूल सकते हैं अब अगराने में कुछ दो साल ग्यारम इन अठारा दिन का समय लगा था एक सोच्छी आट सेशन विए से चौट लग का अप्रोंस पेंडिचर हुआ था और 26 नवा उन्हें उन्चास की दिनको मारा कॉंस्टिटूशन तयार हो गया था इसको हम क्या क्या था इसको आप यहां पर से चेंज कर दिजए का सब्सक्राइब क्या था सबस्क्राइब को सबस्क्राइब उसी वह यहां पर लेते हुए रिपब्लिक इस एक्सेप्ट कर लिए हमें रिपब्लिक कंट्री गनतंत्र का का मतलब क्या है यह हमारा तो हाइस पोस्क्राइब बैठा हुआ बंदा वह गण का तंद्र है वह लोग दी वहाँ पहुंच टक्यों कोई हरेडिटरी पोस्ट नहीं होगी अगला कोई देख लेट दोस्तों वी सब्सक्राइब निस अटाली वे इंडिया इंडिया इंडिपेंडेंड बैट्री मैं आपको टीजब भले आजार इंडिया जो हुआ है अगस्त में हुआ है इसकी बात की पहले से शुरूए इस अपर डिकलिशन हुए इसकी मार्ट न अब ध्यान दीजेगा दोस्तों एक और बहुत इंपॉटेंट पॉइंट आपको समझाने जा रहा हूं हमारा इसका इसकी मुवी की स्टोरी लेनी है पंजाबी म्यूजिक लेना है और कुछ अच्छे अक्टरस जो बालीवूड के होगी है क्यानवाद दूदिन चिद्दी की होगे ऐसे एक जगा मिलाना उससे जबी बनेगी बनेगी एन्ट के सीन बनाया गया कि हमने विदेश के सब्सक्राइब के सब्सक्राइब और यहां देख सकते कि बेस्प विजाब से धाल दीच दिया इंग्ञा सब्सक्राइब नहीं मिलेगी आपको स्टेट और सेंटर इस्टम लिया हमारे लोग सब राजे सब्सक्राइब पाड़ लिया और रूल अपर देख सकते हैं बात करें फॉर्ंस प्रेंबं लिया फॉनेंबय अंट्हर रॉंप करते हैं उनको लिया है और रिलेशन बेट्यूंब इंट लिया सबस्क्राइब और इसके अंदर कापी कुछ फ्रैंग से उठाया है अगर नहीं जर्मानी की बात कर दो सस्पेंशन अपनामेंटल राइट्स से धियान रखेगा फंडामेंटल राइट्स का सस्पेंशन होता है वह हमने नहीं है जर्मानी से लिए है से कैनेडां से दुस्तों क्या लिया है तो इसे पावर से न की सफार्चनस और इसी बहुए के उसके पाथ करतें गवर्मेंट अंडिया क् 915owe sil Eco कि यकश्भी आइब अमगेंट rencont frenchbaby से लिया है और सपेंशन वह जर्मनी से लिया है रोग डॉस्त मारा अगला टॉपिक हां यून टेरेटरी इसको फटाफ़ देखते वो चलते हैं यून टेरिटरी दोस्तों क्या है ये सेंट्रली अडिमिनिस्टर टेरिटरी से रिक्षट पर डिरेक्षा और यूटिटी जिथ यहां भी है और यहां भी है और यहां भी है और यहां भी है और इंडिया के दोनों तरफ हमारा पुलिचरी है अब यूणियन टेरिटरीज आप सुझेंगे बनाने के नीड की हो पड़ी तो आपको समझा देता हूं उसको बनाने के एक मेन नीड यह है कि वह ऐसे जगाप लोकेशन से उनके लोकेशन से इस तरीके से कि उनको मैनेज करना काफी मुश्किल पर सकता जैसे आप देखेंगे अब यूणियन को ध्यांच देखें यह आपको अंडमाने को बार है एक आपका लक्ष दीप है ये दोनों जहां दोस्तों मेन लैंड से दूर है अब मेनलेंड से दूर है इनके उपर आपर निको इनको बाहर गराज मिलाना थोड़ा सा आसान पड़ जाए तो यहां पर तरफ में तरफ के रखा गया इसका तरफ में नाम देढ़ तो काफी का लोगों काम करना इसलिए इसको सेंटर किया जाता है तेमा आप देख सकते हैं लदाप पर जमोर स्वेश्मीर शेट्रेज इस है इसलिए वहाँ पर दिफरेंस है इसलिए उम्मीद करता हूं को समझ हादा हुआ क्योंकि यहां पर रिजन्स डाले गए अभी बांक्यों कभी हम साथ सा देखते हैं कहां कहां पर एड दोस रीजन्स वे रसेंटर गावर्मेंट डोंट वांट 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 पावर तो स्ट सब्सक्राइब करना है उसको पुलीसिंग अपने हाथ में चाहिए ऐसे चीजों के लिए डेली को भी यहां पर क्या बनाया गया है विनियन टेरिटरी बनाया गया है अब इनका अपना कल्चर है यह अपने पूर्टगाली कल्चर को फॉलो कर रहे है अब यहां पर स्टेट बन जया था इनको अपनी बिलना भी काफी हत्तर प्रॉलमेटिक हो सकता है तो इनको इनको प्रिजर्व रखना यह भी हमारे देश की में बारी थी जब हमने इनको अ रखा गया है है उस्टों अगला हमारे का स्टेटिक रीजन बजारी आपको फॉंडटिकरी फ्रेग्मेंटेड है और माने निको बार जो हमारा में लैंड से दूर और जमू कर लग्श्ट आप जानते ही है यह इसको पाकिस्टन वाला पूरा तीन और वहां पे डर्रिस का इस इन पता है इस तकर हमें उसको भी बांट दिया है अब बात कर दिए में बाट आजये मगर यहां बगए गाए अगर वह ज्यादा स्टेट होती उनको अटानमी मिलती इनको लगेगा उन चेत्रों की आटानमी जो है चली गई है इससे और सबसे इंपॉर्टन पॉंट य यह भी है कि अगर देखते हैं अगर देखते हैं अगर आगे देखते हैं अगर आपको बता दिया एक तो हमारी पस क्या है पॉपलेशन बहुत ज़्याद है डेली की इसमें से छोटे इंवे देंसिती बहुत ज़्याद है काफिर डाइवर्स पॉपलेशन आवे हमारा पूरा पूरा देश जो है तो देखते हैं उसकी सेक्वालिटी की रिजन्स होंगी उसके बाद एक प्रेट्स वाय अगरा अगला टॉपक आता दोस्तों सब्सक्राइब लेंग्वेज का है लेंग्वेज के फटा फटा फट देख लेता आर्टिकल के फॉर्म में आर्टिकल ठीकल्टि पॉर्टिक थी कहता है कि हिंदी जो हमारी देवनागरी लिपी के अंदर होगी वह हमारी ओफिशियल आप लोग मैं पढ़ते हैं आप लोग मैं पढ़ते हैं वह किसको एडॉप कर सकती है वह और मोल लेंग्वेज को जातो हिंदी को जो अपने ऑफिशियल पर पसके सेट के काम के लिए इन दोनों से क्वेश्चन एक्जाम में आता है आप इंग्लिश का लिए रखेंगे और आप हिंदी के लिए याद रखेंगे अगरा है दोस्तों हमारा लेंग्वेज के अंदर सिंधी लेंग्वेज जो थी उसको 21st constitutional amendment नेपाली मनीपूरी कौनकनी को 71st amendment नेंटी नेंटी द्वारा और मैथली डोगरी बोटो एंड संथाली को एंसर्ट कर आता आठ में सम्विधान नहीं इन सटेने एट शेडियूल ऑफ कॉस्टियूशन वारा दोहजार तीन द्वारा ध्यान दीजेगा लेंग्वेज हमारे कितनों को आप अल्रेडी पढ़ चुके हैं जो नहीं पढ़ें वापिस से रिकॉल करेंगे देख रहेंगे पहला शेडियूल में क्या है नियम और स्टेट अन यूटीन राजय सभा ये चीज़ भी हमने पढ़ रखी ची साथ-साथ-साथ शेडियूल पाइव आपका अडि यहां पर जान दीजिए हमारे देश में सेंटर को किस चीज़ पर लॉबनाना है यहां कैसे डिसाइड कर सकते हैं कई बार आप याद करने को स्ब्सक्राइब बहुत परशान हुआ कि समझ जिस चीज़ के ऊपर जो पूरे पूरे देश के लिए जैसे लाग बनाना है जहां नौर्थ और सॉठ में फ़लक ना हो जैसे कर दो यहां के रिक्ती को जहां के रिक्ती में कोई फरक नहीं अब जैसा लव बनाना है जिस लोपे नौर्थ साउथ इस और वेस्ट इंडिया की इतनी डाइवर्सिटी इतनी कल्च्राइल डाइवर्सिटी होने के बाद भी वह ऐसे चीज़ बनाएंगे तो कौन बनाएगा सेंटर बनाएगा आप एसी कौन से चीज़ है जिसके ओपर यहां इतना कल्चर का डिफरेंस है यहां और यहां पर इतना कल्चर का डिफरेंस है उसको इफेक्ट नहीं करेगा दोस्तों आभ ध्यान दीजिएगा हमारी इंडिय इंडिया के लिए बनाने की कोशिश करते हैं अब अगरना बात पुरे देश के सेक्वाडिटी करनी है उसका हमारे यहां यहां के कुल्ट्र डिफ्रेंसे से मानेता नहीं है तो उस केस का बनाएगा सेंटर बनाएगा अब किस चीज़ बनाएगा देखिए उन चीजो जहां जहां पे हर स्टीट की चीज अलयग अलग हो इंपोड करन से मिध्ष की में इक सब्सक्राइब करेंगे तो मैं उम्मीद कर आप समझ गया हूंगे ऐसे की सिंगल तरीके से काम करी जा सकते कॉन लग बनाएगा सेंटर बनाएगा जैसे जिसके उपर यहां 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 में सकता है यहां की प्रब्लम नहीं समझ गारा कि हर राजी का बंदा अपने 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 अपनी जरूर्तों हिसाब से लोग बना दोस्तों को साड़ी चीजे हैं इस एक बनाएंगे यहां तो कोई चीज़ क्करेंड को नहीं करेगे लेकिसे दोस्तों करने education की बात करो अगर अगर आप education की बात करेंगा तो education में के पूरा center भी लोग बना सकती है अब आपके रिवाग माइफ फिका तो पूरा center ही बनादी अब देखे हमारे जो साउच हिंड गा है इसमें चोला Empire है इन की इतनी बड़ी वीर गात है इसको नौ अपनी विरता के कहान है तो वह इनके सब्जेक्ट में स्वेवस में एड़ करना बहुत जरूरी है जहां तो व्यक्ति हैं अपने लिटर से अपने हीरो से कर पाएं तो एडूकेशन को रखा गया यहां पर किसमें कि उसको सेंटर के लोग अपना लग बनाए कि वहां लो हिस् समझ गये होंगे अगला हमारे क्या अपना क्या है अपना क्या है एंटी डिक्रेक्शन लॉइशन साइस के अंदर शेडूल लाइन में आपको जैसे लॉव लैंड रिफॉर्म्स वाली चीज़े है और इसको हमने पहले पुंस्टिशन अबन में एक नाइंटीन द्वारा ज रखेंगे शेडूल 10 अपना क्या है एंटी डिक्रेक्शन लॉइशन लॉइशन अपना अलग से पढ़ाई करी रखिया प्लास के अंदर यह आपका 502 कॉंस्टिशन अमेंट में एक नाइंटीन तू द्वारा जोड़ा गया था और शेडूल 12 नापका क्या पावर एट्व अब लोग अपने अगले टॉपिक कोंस्टिशन अमेंटमेंट की तरफ बढ़ते हैं लेके दोस्तों अमेंटमेंट सबजने से पहले आप मैजॉर्टी समुझने किस तरीके से मैजॉर्टी से विलिया को यह पास होता है सब सब्सक्राइब क्या होता है 50% अब दी मेंबर प मैज जाते है ऐसे उतर इसे परशन उन आर्यवार्युट गया कोई ऐसी इंडिया के दर फ्रीज पास नहीं होती इंपल मैज्यॉर्टि से एफटी इफिक्रेक्टेमर्टी से कीशाम जाम करते एक अपटी होता है मोर्टें परश्टी परसेंट ऑफ टोटल मैंबरेंग आज तो आपके प्रेजेंट मतलब क्या है यहां प्रेजेंट का मतलब क्या है यह समान लोग 545 मेंबर जीट के आगा इसे एलेक्शन जीट किया है इस मैं लोग 5 क्या है इसकी जो मेज़ोरीटी होगी दोस्तों कि अगर मालू मैं है वह गोलू तो तो टल व्यांबर से वहाउट यह इंपीच्मन प्रेशिडेंट में यूज करते हैं प्रेशिदेंट को इंपीच करना होगा दो तो त्याई किसका होता है टोटल मेंबर सिप अब दी हाउस म मानलों अगर हमारे केस में क्या होता है प्रेशिडेंट वाले केस में अगर आदेखूंगा अगर हाउस की मेंबर्शिप 545 है तो दो त्याइए वह हुआ 545 का जब पार करेंगा तब हम प्रेशिडेंट को इंपीच कर सकते हैं सुप्रीम कोर्ड के जद के लिए क्या सीन र सुप्रीम कोर्ड के जज़ की बात करूं तो पास होनी ही चाहिए अब मालों आप कहेंगे कि ठीक है भया सुप्रीम कोर्ड के जज़ के वाले दिन साथ ही बंदे आते हैं अब साथ बंदे अपना पच्वन से जाता है कोरम भी पूरा हो गया इसके साथ हाउस की मेंबर्शिप का 50% भी प्लस होना है अगर हाउस की मेंबर्शिप का 50% प्लस नहीं हुआ तो वो चीज़ हमारी यहां पे वैलिड नहीं मानी जाएगी अगर मान दो हाउस मारा 540 मेंबर तो 540 मेंबर माल उसके बच्टे हैं 545 मेंबर हैं तो 545 मेंबर हो जाए तो समझ गए होंगे अबना आपको बढ़ा जाते हैं एक्जाम के लिए पूरी पॉलिटी में आपने जितना पढ़ा वी तक वो जितना इंपोर्टेंट है उससे थोड़ा सा ही कम मान लिया है बराबर हुमानिया इंपोर्टेंट यह यह चीज़ आप बिलुकुल नहीं भूल स यह चीज़ आप पूरी तरीके से याद करने होगा एक एक लाइन याद करने के लिए लिए लुट्रोल करना था लॉफ लैंड रिफॉर्म को एड़ कर दिया गया था लिमिट कर दिया गया था पहला सम्भिधां संचोच निया रखेंगे लाइन शर्यूर एडिट जूडि गया था इसके अंदर क्याथा इंप्रीमेंटेशन करा गया था स्केट रिओ नाई इसन्य एकट को फ्रीट को लिंग्विस्टिग में अभाटन की बात करी तो उसको यह चीज़ को रखे गई थी ति मैंग आगे देखें तो आगे देखना तो दस्वा सम्भी थांशन नो निटेंट इन्टेंट वह था वो बुकेम जाग इंडियर्न युनियन टेरिटरी बन गया था मारा पुडूचरी लोगे इंडियों का पार तुम ने पर दो चपन के समय में उसको भूशना करी चोवन चपन का सपार कर दूने समद पूररा केस प्ड़ा तक फ्रांच वाला व को संभिधान को इंद्रागंधि की सरकार्थ CR to काफी सारे अमेंड्मेंड्मेंट्स करे थे इसमें घ्राज थो संभाइश कर दिया गया और है गई गई और यसा टोन फॉल्ट च्बाओ इंटी टीक्वारा उसको इसको च्राइट के वपादी दिगाई थी 42nd 2016 सबसे इंप्र इसमें क्या जित्व एडाई इंट्रॉट इंट्रम्स को एड कर आइब प्यांबल में ऑन्टिशनल अमेंडमेंड में उसने कहा कि चलिए नहीं करा जा सकता पार्ट पूर फॉर्णमेंडल दूटीज एड करा गया था स्वर्निसिंग कमीटी याज रखेगा और लिविट कर जी थी पावर जुडिशन रिव्यू को अगला दोस्तों देख लेतने फॉर्टिफ फॉर्ट इंबोकिंग अबर्जन से प्रोविशन अपको मैंने बदा अपने आंड रेवलियन वाला जो जीस था उसको करा गया था जो हमारी इंटरिनल डिस्टरमेंट को हटाया उसकी जागा आम रिवेलियन डाला गया था अगर एकने दोस्तों फिप्टी सेगंड फॉर्टिशन अग्वाइब नाचल पर इस पॉस्ति अगया याद रखेगा 61 के अंदर एज ऑगोटिं राइट जोची उसको एककिस साल से अठाइव साल कर दिया गया यह यह जो हमारी वोटिं राइट थी उसको एकिस साल ते से अगरे उसको एकने फिप्र नाच्छ एपयंड ओंडिंवन और मुनिस्पाराइब यह दिए उन्पोर स्टेटर्स मिली और उसके लिए शड़िव बाराय यह इसके व्यूपर मैंना को सब्सक्रियोटिस में बता रख्था है इसके उपर कितनी बार बात करने की मतलब यह है अपना सुनी होगी कई बार डिबेट्स हाती है जब भी हम रिजर्वेशन की बात करते हैं कई बार डिबेट्स आप सुन जोके होंगे उसके और हमारा अगला क्या है इसको पर हमने अल्रेटी डिसक्रशन काट चुके है आटिक माइसमा 15 पर संट होगी मिनिस्टर बनाया जा सकता है यह जोड़ा गया जोड़ा जोड़ा ज्वारा उडिया या उडिया को लेंगवेज क्यKव अपना माणि इडिया उसको अपना मांन उसको अब ईसके लियर करेगा थे आटिकल 279 याद रखना इसको दोस्तों 102 समविधान संशोजन जो हमारा राठारा में इसमें नेशनल कमिशन और बेकवार क्लास इसको स्टिश्टीशनल स्टेटस दिजा गया एक्सोंता समविधान संशोजन में क्या हुआ था कि सब्सक्राइब कर दिया गया इसको समाप्त कर रहा हुँ मैं आपको चीज़ बताई है इसमें इंपोर्टन आप फिर से टिक कर देता हुआ रिवाइस कर वाद रिवाइस कर दो अ पहला दाप Primary यां रखना है सातव कर लिक्स पर संट रखना है उसकोर गोलते को कर भी तरीक से याद रहा है उसके बाद रखेन उनको नहीं भूल सकते आप को विलुत भी नहीं भूल सकते को याद रखना हि रहन पुट किअना नसलों को बिशकर को बिलकूल याद रखना है इसके आपको मिखने पे साल कि नहीं भूल तो nam आप 90 याद रखना उसके वार फिर्ट आपका सौ के बाद जितने हैं यह आखरी के जब पांच है यह आप बिल्कुल भी भूल सकते इनको आप बिल्कुल याद रखिएगा में अपना जो में टास्क ये था कि जितनी भी चीज़ें को हमें नहीं भूलना है हमें याद रखनी है खर सारे के सारे मैंना आपको समय जितने अमेंडमेंट गिंति यह सारे ही इंपोर्टेंट इस में जो सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट है वह भी आपके लिए मैंशन कर दिया है अब हमारे सिटिजन्शिप का चोटा सा टपिक बच गया तो उसको भी सासा देखिए लेते आप स्टेट का जयाने देश का क्या है स्कूल यूज कर सकते हैं तो सारी के सारी फैसलिटीज के रूप में मिलती है यह जिस क्लैरिफाइब करना अवश्यत था कौन सा बंदा हमारा सिटिजन होगा और कौन सा बंदा सिटिजन नहीं होगा इसको बड़ का फाइनली जूल क बताता है कि बारे में इसकी बेसिक आइडिया देडिगई थी अबाकि इसको पर रूस है आगे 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 बनाते गए है ध्यान दीजिए से बहुत इंपोर्टेंट आटिकल आपका आटिकल ग्यारा है यह क्या करता है यह पावर देता है किसके उपर स्टिजिजन शिप् सब्सक्राइब इसको याद रखी कई बार एक्जाम में पूस्ता है सब्सक्राइब आपको ध्यान रखना है उनके बारे में बता गया आटिकल 6 के अंदर आटिकल इस पाकिस्तान वह साथ में अदिया जो पाकिस्तान से इंडिया उसका क्या है श्यूद जैसे आपको पता है करते हैं तो अपनी पूरी इंडिकान नीथी वह अपनी सुनीता विलियम्स हो गए अब इन लोगों कहते है परसन अप इंडिया नो रिजिन है जो अधिन दूसरे देश में जाके बस गए ऐसे रेक्टियों के बारे में प्रोवीजन आर्टिकल आर्ट में रखा है आर्टिकल के अंदर दोस्तों अब हम अपने एक्जाम की जो तैयारी हमारी प्वालिटी की थी उसे अच्छे रिवीजन करी अब इसको समाप्ती की ओर ले जाएंगे पार्ट के साथ साथ मैं आपको सारी की इसमें इंपॉर्टन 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 से पढ़ा दिए हैं इपॉर्टन इंपॉर्टी सब्सक्राइब और अपर यहां तेटीनसे के इस सटेट ने शेयुए तेट है इसमें आप देख लेजह के बारे में बदा ना रखा है फुप्वाटीन आपका इलेक्षर्ण से पार्टी नों सको प्लेंटेर्स हैं आप सेमोडर्यां सब्सक्राइब करते हैं इनको आप नहीं भूलेगा सब्सक्राइब कितने सारे कोशन देखने को मिल जाएंगे मैं उम्मीद करता हूं कि आपको चीज़ याद रही होंगी खासतर कि जो आपके यह हैं इमर्जंसी हो गया अमेंडमेंट का पार्ट 20 हो गया कि एलेक्शन का पार्ट 15 हो गया कि यह आपके पंचायत मुंसी पैलेटी इस गया आपके जितने हो गए उसके बाद आपका फंडामेंटल राइट्स डीपी एस पी और फंडामेंटल ड्यूटी इस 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 जो है हमारे इनको आप बिल्कुल भी मत भूलिए इनको जरूर याद रखिएगा तो दोस्तों इसके साथ हम अपने पॉलिटी के क्रैश को सबापती के ओर लेकर जा रहे हैं मैंने कहीं पर अपनी स्पीड थोड़ी स्टेज भी करिए क्योंकि मुझे लगता है कि हो चीज़ अगर मालों इर्जाम के लिए ब अपने आपको बहुत ही ज्यादा अच्छा मैसूस कर रहे होंगे दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आप लिए चीज़े समझ हाई होंगी मैंने अपनी तरह से जितनी कोशिश कर सकता है अपनी पूरी कोशिश करी है कि अपना पूरा टाइम देख कीज़ों को चार्ट के एक्जाम के हिसाब से देख के बहुत सारे पेपर्स को देख करके जो मुस्ट इंपॉर्टेंट चीज़े थी जो आपके लिए बहुत ही ज्यारा ज़रूरी थी उन्हें हर टॉपिक को लिया ऐसा नहीं है कि हमने आप कुछ टॉपिक को छोड़ दिया एगनूर कर दिया जि कि उसके आपको काफी सारी प्लेलिस्ट मिल जाएगी जिसमें आप देख सकते हैं मैंने स्टेटिक लेके आ रहे हैं डेली एक नाया चेप्टर लेके आ रहे तो वहां से मैथ की रिवीजन कर सकते हैं उसके बाद अगर हम बात करें यहां पर आर्वी एप्लिकेशन पर हम लोगों ने जीएस का पूरा कोस कम्प्लीट मतलब पूरी तरीके से कम्प्लीट हिस्ट्री पॉलिटी जोग्राफी एकॉनिक उसके बाद रादिका में हम द्वारा फिजिक्स केमिस्री बायोजी साथ जी जो आपको यूट्यूब पर यहां पर आविलेबल मिल रहा है यह पूरा का पूरा कम्प्लीट को सम्दों को जोगरा है पर प्रवाइड किया जाएगा इसके अंदर मैं आपको हिस्ट्री पॉलिटी और जोग्राफी करवा रहा हूंगा रादिका मैं आपको फिजिक्स कर दोस्तों साथिक्स का भी कोर्स है आप इसके बार में देख सकते हैं उसके बाद दोस्तों हमारे ऑफिसर बैच के अंदर हमने क्या रखता है मात्र वन ट्रेपल नाइन की पीस के अंदर मैं इंग्लिश जी के रीजनिंग पूरा का पूरा तैयारी किसी भी एससी लेवल के एक्जाम के लिए कुए हमारे वंडे एक्जाम होते हैं इन सभी एक्ज बाद आप तैली ग्राम ग्रॉप आपको स्पेशली मिल रखाओं आपको डिरेक्ट टीटर से इंट्रेक्ट करके अपने डाउट्स पूछ सकते हैं कि आपको इस क्लास की जो पीडियाफ है दोस्तों यहीं पे मिलेगी आप इसके लिए और बी अंडर्सकोर एस इसको आप आप नहीं भूलेगा देख सकते हैं आप यहां पर आपको आज की क्लास समझ हाई होगी जतना मैं अपनी तरफ से कोशिश कर रहा इसको आप रिवाइस करिए प्रिवियस एर कोश्चन से लगाईए और मैं आपको इस चीज़ का अभी भी आश्वाशन देता हूं कि यह करन मुझे लगा एक्जाम के लिए मिनिम्म से मिनिम्म समय में वेस्ट से बेस्ट कंटेंट देने की कोशिश करी गई है इस चार घंट की क्लास के बीच में अगर आपको लग रहा माच चार-पाच घंट की आपके छोटी सी क्लास है इसके पीचे काफी जादा समय इस चीज़ पर दिया जाता है कि आपको बिल्कुल मीज मुद्दे की चीज़ पढ़ाई जाए मैं उम्मीद करता हूं कि आपको चीज़ पसंद आई होगी धन्देबाद दोस्तों वश्चुम दिल सब्सक्राइब आपको समझाई थी मुस्लीम लिग याद रखेंगे सूरस्टेशन आपका 1907 याद रखेंगे इसके अंदर का तूटी थी किसमे गरम दल और नरम दल में इसका अग्ष्ट्रेमिस और मॉडरेट कहते हैं उन्यों सब्सक्राइब करने का एक वोट की जगा है और इसके हिसाब क्या है कि सपरेट एलेक्शन डिविजन मिल या मुसलिम को उनको स्पेशल राइट टुवोट मिला महात्मा गांद जी ने कहा था तकि इस राइट एक्ट सब्सक्राइब कर लिएगा अब ध्यान दीजेगा अब ध्यान दीजेगा सब्सक्राइब करने के लिए नहीं हुआ है सब्सक्राइब कर दोस्तों वह हमारे कहा थे इस के समिशन को बनाया गया इंडिया में भेजा गया सब्सक्राइब कराई इसमें सारे का सारे ब्रिटिश मेंबर थे अर इस पर एंडियां से लोगों इटाइए इसको अब लोगों इसका अपोस करा अध्यान दीजिए इसके अगे लाहूर में प्रोटेस्ट पतरा तो पंजाब केसरी जिनको हम कहते हैं उनकी यहांब मौत हो गई थी याने उनके लिए निजन वाल करेंगे निजन हो गई थी और इसके साइमन गोबेक का प्रोटेस्ट चला था अब अध्यान दीजिए के लेटिनेंट स्कॉर्ट ने मारा था इनको आपको पता ही है इस चीज के बारे में काफी मूवी में भी आपने देखा होगा अब इसके बाद क्या हुआ था आपको पता भगत सिंधी ने कैसे बदला लिया था इस चीज़ का पूरी स्कूरीय मूवी व इसके तोन क्या करा इसको अब पहला राइद का रिच्टन डिमांड हो जो मैं आपको बताया था अब पहला यादि प्लूप्रिंट डाला इंडियन को अब प्लूप्रिंट डाला और पूर्स वराज बनाया यहीए कारन था कि आजम रहा री पबलेजिज शंवाली की इक ब को अब ध्यान दीजेगा इसी समय में हमारा राउंटेबल कॉंसरेंस को अब ध्यान दीजेगा इसमें घ्यान रखेंगा एक्जाम में करेंगा पूरा समिक्षा करी जानी है इन दोनों ने दोनों के दोनों को अटेंड किया था महात्मा गांदी ने दूसरे बार वियों करा था उनिस्सक्राइब गई थी उसमें डिमांड रखेंगे फंडामेंटल राइट्स की इसके प्रेसिए सर्दार वल्लब भाई पटेंट से याद रखेगा सेकंड अगर आपको फंडामेंटल राइट चाहिए अगला गवर्मेंट लाइंगा तो आपको मिल जाए तक तब भी लोग उसकी बात मान रहे थे उन्होंने इस बात को बिल्कुल भी नहीं माना और उन्होंने क्या करा अफंडमेंटल राइट्स नहीं बागी सारी जिजों में का करें और हमारा कॉंस्ट्यूशन है उसके असी परसेंट अफ चीज़ जो है वह एक्जाम में कई बार कोशन आता है डायार की कब लाई गए अब बंदे उन्हें सो निस में प्रोविंस में लाइगा है यानि स्टेट में उन्हें प्रोविंस में कहां लाई सेंटर में तो अ अब याद रखेंगे समस्ट्रीम कोड़ जो तक दिल्ली कर दिया गया उन्हें अग्यान मारत वारत से सेपरेट कर दिया गया पहले आपका मैन वार वाला पूशन इंडिया का इथा जो यूस्वली बंदे पूस्ते हैं का यवारी कैश्टी के एट्टी परसेंट जो हमारा अधिकार या जीने के आधिकार है वहार पर नहीं थी जो हमें यहां पर मिले कि मैं उब्रेक लेकर के शुरू करेंगे और यहां से चीज होगी बहुत इंपोर्टन होंगी एक्जाम के लिए क्योंकि मैंने आपको एक बेसिक अभी तक दो दोस्तों काम किया किया मैंने कि आपको बेसिक अंटरस्टेंडिंग देरिया है हिस्ट्री वारी चीज की मैंने यहाद आप उस फड़ा स्पीड मी तेजर रखा एक लास करने का कि आप लोग तो नॉर्मल से स्पीड में अपना देख रहे हैं आप फिर पॉइंट सेवेंवाइब करके अगर आपको प्र आपको फटा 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 वर्टा रिवीजान हो जाए उनचीजों की रिवीजन करें के बागि को आप इंपॉर्टेंट पार्ट है उसको छोटे से ब्रेक चौश प्रस्वेंट को शुरू करते हैं